देखिए सर, हम लोग अभी आज से GEM का TRAINING चालू करेंगे। जनरली आपको सिलेबस में फाइव डेज का TRAINING बताया जाता है कि फाइव डेज का TRAINING होगा, पर ये फाइव डेज से TRAINING ज्यादा भी जाएगा, more than five days, six days भी जा सकता है और सेवन डेज भी जा सकता है, डिपेंड। आपकी क्वेरी जब तक खत्म नहीं होगी तब तक हमारा क्लास चलता रहेगा। आपकी क्वेरी पर क्लास डिपेंड करेगा, तो उसके लिए आप लोगों को प्रिपेयर रहना है। हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे, इसमें दोनों पार्ट कवर करेंगे, बायर प्लस सेलर। सेलर मतलब आप लोग जो आप कोई भी चीज डिपार्टमेंट को बेचते हो तो आप सेलर हो। बायर जो डिपार्टमेंट है खरीदता है। आप GEM पे बायर नहीं बन सकते, बायर सिर्फ और सिर्फ डिपार्टमेंट बनेगा। Department that means government body, चाहे वो पीएसयू कंपनी हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो, जो भी गवर्नमेंट के रिलेटेड है वही यहाँ पे बायर बन सकता है, मतलब वही यहाँ पे कोई भी सामान खरीद सकता है। और आप यहाँ पे सेलर होंगे। तो दोनों हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, बायर और सेलर का, ठीक है। तो दोनों हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। पहले सेलर का सिलेबस खत्म करेंगे, उसके बाद हम लोग बायर का कवर करेंगे, ठीक है। तो पहले सेलर का पार्ट होगा और फिर हम लोग बायर में आएँगे। जनरली हम लोग सिलेबस के बारे में यदि बात करेंगे तो सिलेबस में हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे। सिलेबस में एकदम बेसिक, बेसिक से लेके हम लोग लास्ट एंड तक कवर करेंगे। सेलर में पूरा का पूरा पार्ट कवर होगा, जैसे कि रजिस्ट्रेशन सबसे पहला पार्ट सेलर का रजिस्ट्रेशन, उसके बाद आएँगे प्रोफाइल अपडेट, कॉजन मनी के बारे में, कॉजन मनी का डिपॉजिट का प्रोसेस, सेकेंडरी यूजर रजिस्ट्रेशन या अकाउंट को क्लोज करना। यदि आपको अकाउंट क्लोज करना है, email ID, mobile number update करना है, तो उसके बारे में हमारा पूरा लेक्चर होगा। इसके बाद कैटलॉग बनाना। कैटलॉग में दो पार्ट है, प्रोडक्ट एंड सर्विसेज। प्रोडक्ट के कैटलॉग के तीन पार्ट है, पेयर, क्लोन, नया, तो तीनों पार्ट। सर्विसेज में सिर्फ नया है, सर्विसेज में नया कैटलॉग बनाने का और उसके अप्रूवल के प्रोसेस या उसके बारे में डिटेल्स में हम लोग जानेंगे, कितना टाइम लगता है, कैसे हमारा प्रॉपर कैटलॉग हम लोग डाल सकते हैं ताकि आपको आगे कैटलॉग में प्रॉब्लम ना हो। मेन यहाँ पे कैटलॉग है। कैटलॉग यदि प्रॉपर समझोगे तो आगे का आपका जो भी सिलेबस है एकदम स्मूथली जाएगा। तो कैटलॉग पे हम लोग सबसे ज्यादा टाइम देंगे। कैटलॉग के बाद हम लोग बीड में एंट्री करेंगे।
बीड पढ़ना, बीड सर्च करना और टेंडर भरना। टेंडर के भी यहाँ पे अलग अलग पार्ट है। यदि हम लोग टेंडर के बारे में पार्ट में बात करेंगे तो टेंडर हमारे पास यहाँ पे टोटल टेंडर जो है, देखिए प्रोडक्ट बीड है, product bid, service bid, bunch product bid, bunch service bid. उसके बाद आते हैं हम लोग कस्टम प्रोडक्ट बिड, कस्टम में सर्विस बिड और बीओक्यू बिड, और एक होगा R A, bid to R A बोलते हैं। अभी डायरेक्ट आर ए बंद हो गया है तो बीड टू आर ए। इतने टाइप के टोटल आपके बीड बनते हैं। सबको भरने का प्रोसेस अलग अलग है। हम लोग सभी प्रोसेस के बारे में डिस्कशन करेंगे। आपको टेंडर देख के पहचानना पड़ेगा कि ये टेंडर किस तरीके का है और उसके अकॉर्डिंगली आपको भरना है। इसलिए हम लोग आपको इसको पहचानने का तरीका भी बताएँगे, टेंडर स्टडी करेंगे और फिर उसके अकॉर्डिंगली भरने का तरीका। जैसा बीड भरने का तरीका बदल जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे ई प्रोक्योरमेंट नहीं है। यदि आप लोग ई प्रोक्योरमेंट में पहले से काम किए हो, वहाँ पे हर टेंडर को भरने का तरीका एक जैसा होता है, यहाँ पे नहीं है। इसके साथ साथ भी कुछ बीड्स आते हैं, जैसे इसके साथ मर्ज हो जाएगा शेड्यूल बीड। बंच बीड में आपको शेड्यूल बीड नजर आ सकता है। बंच में, बंच यदि हम लोग बात करेंगे तो उसमें आपको शेड्यूल बीड नजर आ सकता है। तो शेड्यूल बीड का थोड़ा सा तरीका बदलेगा, तो हम दोनों में डिफरेंस बताएँगे। और एक होता है pack bid, PAC. PAC bid किसी में भी हो सकता है, एक से आठ में किसी में भी पीएसी बीड हो सकता है। जनरली ये पीएसी बीड प्रोडक्ट में ही होता है। प्रोडक्ट की यदि बात करेंगे, प्रोडक्ट में या तो प्रोडक्ट सिंपल या बंच में, इसमें पीएसी बीड होता है। पीएसी बीड मतलब क्या और पीएसी बीड को आप कैसे भर सकते हो। इसके साथ साथ मेक इन इंडिया, एमएसएमई और एटीसी, ये सब भी अपने को देखना पड़ता है, तो वो सब भी हम लोग आगे डिस्कशन करेंगे। तो ये रहेगा हमारा बीड का चैप्टर में। बीड के बाद हम लोग आएँगे ओईएम पैनल और रीसेलर पैनल। रीसेलर पैनल क्या होता है, ओईएम पैनल क्या होता है, ब्रांड अप्रूवल कैसे करते हो, यदि कोई ब्रांड है आपका तो उसको अप्रूव कराना है GEM पे तो कैसे कराओगे, और क्वाड्रेंट के प्रोडक्ट जैसे कि Q1, Q2, Q3, Q4 और Q6, ये सब में डिफरेंस क्या है और ये किस तरीके से इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, वो सभी चीजें हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। और लास्ट हमारा टॉपिक्स रहेगा वो है ऑर्डर्स, जब आपको ऑर्डर्स आएगा तो यहाँ पे इनवॉइस बनाना पड़ता है GEM पे। तो GEM पे इनवॉइस कैसे बनाओगे, GEM का इनवॉइस डाउनलोड कैसे करोगे और डिलीवरी स्लिप कैसे डाउनलोड करोगे और डिलीवरी स्लिप को अपडेट GEM पे कैसे करोगे, ये पूरा सेलर का पार्ट रहेगा। और एक पॉइंट है पुश टू ई प्रोक्योरमेंट, उसका एक बेसिक डिटेल्स पे कवर करेंगे क्योंकि उसमें ज्यादातर नहीं आते काम, पर उसके बारे में इंफॉर्मेशन के तौर पे मैं आपको बताऊंगा। तो ये पूरा सेलर का पार्ट रहेगा। बायर में यदि आएंगे तो बायर में बायर का रजिस्ट्रेशन, एल वन परचेज जिसकी लिमिट फाइव लाख है, डायरेक्ट परचेज जिसकी लिमिट पच्चीस हजार है, और बीड बनाने का तरीका, इतने जो हमने आपको बीड बनाया बोला, ये सब बीड बनाते कैसे हैं। और सीआरसी, जब आप मटेरियल बायर को देते हो तो वो रिसीव कैसे करता है, उसके लिए सीआरसी बनाना पड़ता है, कंसाइनी रिसिप्ट एक्सेप्टेंस सर्टिफिकेट, तो उसके बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। बायर के रजिस्ट्रेशन में दोनों पार्ट रहेगा, primary plus secondary. Email creation, जो जियो भी ईमेल आईडी है उसका क्रिएशन का प्रोसेस, ईमेल आईडी ओपन करने का और सेकेंडरी यूजर क्रिएट का, साथ में ऑर्गेनाइजेशन क्रिएशन करने का भी प्रोसेस। ये पूरा हमारा सिलेबस रहेगा, एक ओवरव्यू। इसको छोड़ के इंसिडेंट मैनेजमेंट वगैरह छोटे-छोटे और भी चीजें हैं, वो भी हम लोग कवर करेंगे।
बायर सर पूरा कवर नहीं होगा क्या?
सर बायर में पेमेंट अथॉरिटी छोड़ के बाकी सभी कवर होगा, पेमेंट अथॉरिटी नहीं होता।
क्यों सर?
पेमेंट अथॉरिटी छोड़ देंगे तो बाकी बायर पूरा कवर होता है।
पेमेंट अथॉरिटी क्यों नहीं होगा sir?
C R S cover होता है।
payment authority का हमारे पास पेमेंट के लिए रहता नहीं है लाइव दिखाने को। आपके पास कोई लाइव रहेगा तो हम लोग बता देंगे।
जी जी सर। सर कोई या कोई वीडियो वीडियो हो सर वैसा तो मिल सकता है ना सर?
मिश्रा सर। हाँ हाँ, जनरली देखो बायर पेमेंट के लिए क्या करते हैं, पीएफएमएस पोर्टल यूज करते हैं, तो वहां पे सिर्फ यहाँ पे डिटेल्स अपडेट करना है, एकदम दो मिनट का काम है। यदि आपके करेगा तो बहुत ही देर है।
हाँ पीएफएम पीएफएमएस तो जो है वो डिपार्टमेंट कर देता है अकाउंटेंट करके।
हाँ, तो ये दो मिनट का खाली वहां का अपडेट करना पड़ता है यहाँ पे।
अपडेट करना सर कि वो अपडेट अपडेट का पार्ट।
हाँ, बस छोटा सा प्रोसेस है। रहेगा आपके पास कोई आईडी तो मैं आपको लाइव दिखा दूंगा या अदरवाइज वीडियो दे प्रोवाइड कर दूंगा।
Okay sir.
क्या मेरी आवाज़ जा रही है आपको सर?
हाँ जा रही है, बोलिए।
सर जैसे मैं ये जानना चाह रहा था कि बायर में क्या C R S C P R S C तो क्लियर तो होता ही होगा पूरा वहाँ तक।
हाँ
हेलो।
हाँ बोलिए ना सर।
सर जैसे बायर आईडी पे जैसे सी आर ए सी और पी आर ए सी जो होती है आप।
हाँ हाँ,
जी जी, तो उसका क्रिएशन तो बताते होंगे आप यहाँ।
मैंने बताया ना अभी सिलेबस में सर, वो तो बताऊंगा ना। देखो सिलेबस में जो बताया वो पूरा कवर करूंगा।
जी जी, जैसे बायर बिड कैसे डालते हैं ये भी सारी।
हाँ सर, वो सभी चीजें हमने सिलेबस में अभी बताया देखो।
ठीक है सर, ठीक है।
और
सर आपने स्क्रीन पे कुछ शेयर किया है क्या?
स्क्रीन पे शेयर नहीं हुआ है लेकिन हम लोगों को।
नहीं नहीं, हाँ एक शेयर किया है बोर्ड। एक मिनट, एडमिन बोल के कौन है? एडमिन, एडमिन।
एडमिन, ठीक है, मैं आपको वेटिंग लिस्ट में डाल रहा हूँ, जिसके साथ आपका डिस्कशन चल रहा है वो आप उनको कंफर्म करो। वीवो, आपको भी वेटिंग लिस्ट में डाल रहा हूँ। नाम से यहाँ पे आके कनेक्ट होना है, विदाउट नाम से कनेक्ट होंगे तो हम लोग यहाँ पे इतना टाइम नहीं लगता कि हम बार बार आपको बताते रहूँगा, तो नाम से कनेक्ट होना है, नहीं तो वेटिंग लिस्ट में रहेगा और आप जो भी कंफर्म है उनसे आप डिस्कशन करके यहाँ पे आएँगे। बोलो, क्लियर है? सिलेबस का पार्ट सिर्फ है ना?
Okay clear.
चलिए, तो हम लोग सबसे पहला GEM के बारे में समझेंगे। GEM क्या चीज है। जब तक GEM समझेंगे नहीं, GEM एग्जैक्ट है क्या, तब तक इस पे काम करना थोड़ा हमारे लिए मुश्किल होगा। तो GEM के बारे में समझेंगे, GEM क्या चीज है, GEM के खुद के रूल्स एंड रेगुलेशन क्या है। हम लोग यहाँ पे ई प्रोक्योरमेंट के रूल्स के बारे में ज्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, क्योंकि ई प्रोक्योरमेंट का ही रूल GEM को है। GEM में वो छोड़ के नया रूल्स क्या है, वही चीज हम लोग यहाँ पे प्रॉपर वे से ज्यादा डिटेल्स में डिस्कशन करेंगे। तो ये GEM के बारे में एक एक पॉइंट हम लोग देखते हैं। government e market, सबसे पहला जो ये government e market है, GEM का पूरा नाम क्या है? Government e marketplace. तो हम लोग जब government e marketplace बोलते हैं, यदि हम लोगों ने गवर्नमेंट निकाल दिया, ई मार्केट प्लेस खाली बात करेंगे। ई मार्केट प्लेस मतलब क्या, कोई बताएगा मुझे? ई मार्केट प्लेस मतलब क्या होता है?
ऑनलाइन साइट जो जहाँ से अपन अमेज़न या फ्लिपकार्ट जैसे साइट।
बराबर, यस, एकदम right. Like
Electronics marketing.
e market that means one type of e commerce website like Amazon और फ्लिपकार्ट, है ना। यदि हम लोग बेस्ट एग्जांपल लेंगे तो अमेजन एंड फ्लिपकार्ट को ले सकते हैं। अमेजन और फ्लिपकार्ट जिस तरीके से काम करती है वैसा ही एक ई मार्केट एक प्लेस है यहाँ पे। पर यहाँ पे आगे हम लोगों ने गवर्नमेंट लगा दिया। GEM का फुल फॉर्म है government e market, यहाँ पे हम लोगों ने गवर्नमेंट लगा दिया। गवर्नमेंट लगाने का मतलब यहाँ पे हो गया कि गवर्नमेंट यहाँ पे जो बायर होगा, कहीं पर भी ई मार्केट में दो पार्ट होंगे, एक बायर और एक सेलर, खरीदने वाला और बेचने वाला। तो जो यहाँ पे खरीदेगा, GEM से कुछ भी चीज खरीदना है तो ये सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट ही कर सकती है। हम और आप यहाँ पे कोई भी चीज खरीद नहीं सकते। गवर्नमेंट दोनों चीजें कर सकती है, बेच भी सकती है और खरीद भी सकती है, बट हम और आप सिर्फ यहाँ पे बेच सकते हैं, ना कि खरीद सकते हैं। बेच सकते हैं that means हम लोग क्या होंगे यहाँ पे, सेलर होंगे। इसीलिए इस पोर्टल का नाम रखा गया government e market.
तो ये हमें जब भी हम बात कर रहे हैं ई मार्केट प्लेस, that means हमें एक पता तो ये चल, चल जा रहा है कि एक डेफिनेटली एक पोर्टल ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जैसा ही है। क्या अमेजन और फ्लिपकार्ट दोनों सेम है? बिल्कुल, उनका ओवरव्यू सेम है, देखने का तरीका सेम है, बहुत सारी चीजें डिफरेंस होंगे। उनके ग्राफिक्स अलग है, इनके ग्राफिक्स अलग है, उनको का देखने का उनका तरीका अलग है, उनका एड टू कार्ट करने का तरीका अलग है, हो सकता है उनका पेमेंट करने का तरीका भी अलग हो। सेम यहाँ पर भी थोड़े अलग होंगे आपको, कुछ ना कुछ यहाँ पर भी अलग चीजें आपको मिलेगा। और यहाँ पे अलग होने का और एक मेजर रीजन ये है क्योंकि यहाँ पे इसको गवर्नमेंट के नॉर्म्स फॉलो करने पड़ेंगे। जो भी नॉर्म्स है वो गवर्नमेंट के नॉर्म्स को भी फॉलो करना पड़ेगा, जो गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस है, जो etender में फॉलो होता था वैसा ही यहाँ पर भी गवर्नमेंट के जो भी नॉर्म्स है उसको भी फॉलो करना पड़ेगा, जो अमेजन और फ्लिपकार्ट को फॉलो करने की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि वो लोग प्राइवेट पोर्टल है और ये गवर्नमेंट की पोर्टल है, तो इनको गवर्नमेंट के भी नॉर्म्स फॉलो करने पड़ेंगे, तो इसलिए थोड़ा सा डिफरेंस जरूर आएगा। तो हम लोग देखेंगे कैसा दिखता है ये और आगे इसके बारे में और भी डिटेल्स में डिस्कशन करेंगे। ये जो GEM है ये पब्लिश कब हुआ, कब मार्केट में आया? तो ये फर्स्ट टाइम जब आया, ये आया नाइन्थ अगस्त 2016 को। फर्स्ट टाइम ये लॉन्च हुआ नाइन्थ अगस्त 2016 को, और उसके बाद से अभी तक ये चल रहा है। तब ये GEM 1.0 हुआ था। जब फर्स्ट टाइम आया तब इसको हम लोग GEM 1.0 बोलते थे। आज GEM का जो वर्जन है वो GEM 4.0 है, मतलब ये फोर्थ वर्जन पे हम लोग आ चुके हैं और हर वर्जन पे काफी चेंजेस होते हैं। यहाँ तक कि हमारे क्लास में आपको मैं आज जो पढ़ाऊंगा, हो सकता है कि नेक्स्ट बैच में कुछ नया अपडेट हो जाए। हर सैटरडे संडे यहाँ पे GEM पे कुछ ना कुछ अपडेट होता रहता है, चाहे वो छोटी से छोटी चीज क्यों अपडेट ना हो। मैक्सिमम सैटरडे संडे GEM पे अपडेट का काम चलता रहता है। मंथ में आपको काफी, आप यदि एक इस मंथ में खोलें और नेक्स्ट मंथ में यदि GEM खोलेंगे एक महीने बाद, तो हो सकता है कि आपको काफी अपडेट देखने को मिले, कुछ ना कुछ नया चीज देखने को मिले, कुछ पुराना चीजें निकल गया और उसके बारे में कुछ नया चीजें आ गया। तो यहाँ पे अपडेट्स होते रहते हैं।
ये वन स्टॉप ऑनलाइन प्रोक्योरमेंट है। वन स्टॉप करने का मतलब क्या है? ये वन स्टॉप क्यों बताया गया? वन स्टॉप बताने का मतलब है, यदि हम लोग बाकी के पोर्टल की बात करेंगे, इससे पहले ई प्रोक्योरमेंट होता था। ई प्रोक्योरमेंट पता है ना आप लोगों को? नाम सुना है क्या ई प्रोक्योरमेंट? पहले ई प्रोक्योरमेंट था, अभी भी है, था नहीं, अभी भी है। ये जैसे कि ई प्रोक्योरमेंट का पोर्टल है, यहाँ पर भी टेंडर्स आते हैं, यहाँ पर भी गुड्स के भी टेंडर आते हैं, सर्विसेज के भी आते हैं और वर्क के भी आते हैं। पर मुझे यहाँ पे सीपीपी टेंडर भरना है, बट मुझे अभी ये सीपीपी में इंटरेस्ट नहीं हूँ मैं। अमित सर, अमित सर आप कहाँ से हैं?
सर मैं झारखंड से हूँ।
झारखंड से। अभी अमित सर को सेंट्रल गवर्नमेंट में इंटरेस्ट नहीं है झारखंड से, सर को इंटरेस्ट है सिर्फ झारखंड के पोर्टल, तो झारखंड के लिए अलग पोर्टल है। सेम है पर देखने का व्यू सेम है, पर पोर्टल अलग है। अभी ये झारखंड के लिए पोर्टल अलग हो गया। सर को अभी झारखंड में काम करना है तो यहाँ रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, और सेंट्रल में काम करना है तो यहाँ रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। सर चाहते हैं कि मुझे एमईएस में, मिलिट्री में भी काम करना है, तो सर को एमईएस में रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो क्या हो गया, पोर्टल बदल गए, हर पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, पोर्टल सबके अलग है। रेलवे में काम करना है तो रेलवे के पोर्टल अलग है, आईआरईपीएस बोलते हैं, सबके पोर्टल्स यहाँ पे अलग अलग है। सेम GEM पे ये चीजें नहीं है, GEM का पोर्टल एक ही है, चाहे यहाँ पे कोई भी डिपार्टमेंट हो, एक ही पोर्टल है, चाहे सेंट्रल हो, स्टेट हो या कोई पीएसयू कंपनी हो, जैसे हिंदुस्तान पेट्रोलियम, भारत पेट्रोलियम, ओएनजीसी, ये लोग पीएसयू कंपनी है। ऐसे कंपनी भी एक ही पोर्टल है, उनके लिए कुछ अलग से पोर्टल डिजाइन नहीं किया गया। इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं यहाँ पे, वन स्टॉप, मतलब वन स्टॉप ऑनलाइन प्रोक्योरमेंट, एक ही पोर्टल सबके लिए बनाया गया। अभी आपको अलग-अलग पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है। काम आपको जिस भी डिपार्टमेंट के साथ करना है करो, चाहे जिला परिषद के साथ करो, पीडब्ल्यूडी के साथ करो, कॉर्पोरेशन के साथ करो, या फिर सेंट्रल बॉडी के साथ करो, या पीएसयू के साथ करो, पोर्टल एक ही रहेगा, वो है gem dot G O V dot in. अलग पोर्टल नहीं रहेगा। हर डिपार्टमेंट का यहाँ पे पोर्टल अलग-अलग नहीं है, नहीं तो हर डिपार्टमेंट का पहले अलग-अलग पोर्टल होता था। इसीलिए हम इसको बोलते हैं one stop online procurement. Procurement का मतलब हो गया,
Excuse me sir excuse me sir.
एक मिनट सर, जब हम बोलेंगे तो आपको नहीं बोलना है, आपको यदि कुछ डाउट्स है तो हैंड रेज करना है। प्रोक्योरमेंट दैट मीन्स यहाँ पे etender भी है, टेंडर्स भी है।
अब इसके बारे में हम लोग आगे और थोड़ा डिटेल्स में डिस्कशन करेंगे। पहले इसके बारे में हम लोग एक पहला पॉइंट को डिस्कशन कर लेते हैं, इसमें और क्या क्या है। ऑल गवर्नमेंट बायर्स इंक्लूडिंग कौन कौन यहाँ पे बायर होगा, सेंट्रल या स्टेट मिनिस्ट्री, जितने भी सेंट्रल या स्टेट मिनिस्ट्री है, कोई department, government bodies and PSU, ये लोग सब यहाँ पे बायर होंगे। ये लोग सब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो सकते हैं। और GEM के रूल्स क्या फॉलो होगा? GEM का रूल्स फॉलो होगा रूल 149 ऑफ जीएफआर, है ना, ये रूल्स फॉलो होगा जो प्रोक्योरमेंट के लिए बनाया गया था, goods and services by ministry of department ने के तरफ से ये पहले से ये रूल्स फॉलो होता है। तो इसके अंडर जो भी रूल्स है वही रूल्स GEM को फॉलो होगा, बट GEM के कुछ नए रूल्स भी बनेंगे, वो सिर्फ GEM को लागू होगा। पहले ई प्रोक्योरमेंट के जो रूल्स है वो तो इसमें आएगा ही आएगा, साथ में GEM में एक नया रूल्स ऐड हो जाएगा, और वो ऐड क्यों होगा उसके बारे में भी हम लोग डिस्कशन करेंगे। जेम्स का एम है इफिशियंसी, ट्रांस ट्रांसपेरेंसी और इंक्लूसिवनेस इन पब्लिक प्रोक्योरमेंट। मतलब that means हमें बताना चाहता है वो कि ये ट्रांसपेरेंसी है, हर किसी को हर ऑर्डर दिखेगा। कैसे दिखेगा? मुझे कोई ऑर्डर्स में काम नहीं किया हूं, GEM के बारे में मुझे कोई काम नहीं किया हूं, पर मुझे कोई डिपार्टमेंट का या कोई प्रोडक्ट के बारे में जानना है कि ये ऑर्डर किसको मिला, तो हम देख सकते हैं, चाहे उसके लिए मुझे लॉगिन करने की जरूरत भी ना पड़े। वो आपको व्यू कॉन्ट्रैक्ट में मिलेगा। व्यू कॉन्ट्रैक्ट में जाओ, GEM कॉन्ट्रैक्ट में जाओ, GEM के वेबसाइट पे व्यू कॉन्ट्रैक्ट और GEM कॉन्ट्रैक्ट। आप यहाँ पे दो तरीके से सर्च कर सकते हो, कोई बिड नंबर, आरए नंबर या कॉन्ट्रैक्ट नंबर है तो सर्च कर सकते हो, या फिर कोई बॉडी या एंटिटी, मतलब that means कोई डिपार्टमेंट वाइज भी आप देख सकते हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट। जैसे सर बोल रहे थे कि मैं झारखंड से हूं, तो झारखंड, अभी झारखंड के अंदर जो भी डिपार्टमेंट रजिस्टर्ड है वो यहाँ पे दिख जाता है। आ क्यों नहीं रहा है? चलो मैं पूरा झारखंड का देख लेता हूँ। कब से देख, देखता हूँ? छह तारीख से सोलह तारीख के बीच पूरे झारखंड में जो भी ऑर्डर्स निकले मुझे दिखा दो, चाहे वो कोई भी डिपार्टमेंट का हो। तो देखो ये सभी निकले, ये स्टेट गवर्नमेंट का था, टूरिज्म का, टूरिज्म डिपार्टमेंट का ये। इसको ऑर्डर कैसे मिले? डायरेक्ट।
सर आपका स्क्रीन नहीं दिख रहा है।
अभी दिख रहा है?
हाँ दिख रहा है। ओके।
तो ये डायरेक्ट ऑर्डर है और इसमें ये स्टेट गवर्नमेंट का है, झारखंड का। यदि आप लोग देखेंगे तो इसमें क्या मिला इसको, तो इनको ये वाला प्रोडक्ट का ऑर्डर था। किस रेट में गया, तो तीन हजार one three one nine nine rupees में ये ऑर्डर गया एक क्वांटिटी को। किसको मिला ये ऑर्डर, तो मैं ये भी देख सकता हूँ कॉन्ट्रैक्ट नंबर के बेस पे। सबमिट। अब इसके कॉन्ट्रैक्ट मुझे डाउनलोड करने को मिल जाएगा, वर्क ऑर्डर जिसको आप लोग बोलते हो, ठीक है। ये देखो, ये ऑर्डर किसको मिला, तो ये केडे केडी इंटरप्राइजेस को मिला। इनका ये मोबाइल नंबर है, इनका ये ईमेल आईडी है, ये इनका ये एड्रेस है। उद्यम से ये रजिस्टर्ड है और इनका ये जीएसटी नंबर है। एक से मिला order three one nine nine rupees का और इनका ये स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंगली इनको रूम हीटर था, उनके क्या डिटेल्स है वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। साथ में ये बायर कौन था ये भी आपको पता चलता है, जो किसने ऑर्डर दिया ये भी आपको इसका डिटेल्स भी पता चलता है। तो ऐसे आप कोई भी ऑर्डर्स GEM से निकाल सकते हो, जो भी आपको ऑर्डर्स लगेगा कोई भी ऑर्डर निकाल सकते हो। कहाँ से? व्यू कॉन्ट्रैक्ट और GEM कॉन्ट्रैक्ट से। तो हमने
डिस्ट्रिक्ट का निकाल सकते हैं डिस्ट्रिक्ट का।
हाँ डिस्ट्रिक्ट का, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट का नहीं, डिपार्टमेंट वाइज है, डिपार्टमेंट वाइज देख सकते हो।
नहीं डिपार्टमेंट में तो पूरा मान लो सिक्सटी डिस्ट्रिक्ट है तो डिस्ट्रिक्ट
हाँ तो आपको उसमें से कौन सा डिपार्टमेंट का देखना है, पीडब्ल्यूडी, जिला परिषद, ऐसा देख सकते हो।
अच्छा अच्छा।
और दूसरा है सर्च में और एक ऑप्शन अवेलेबल है, वो है कैटेगरी वाइज, जो कैटेगरी के अकॉर्डिंगली आप देख सकते हो। कैटेगरी that means आपको कोई चीज बेचना है, जैसे मुझे बताओ कोई भी कैटेगरी बताओ, किसी का भी प्रोडक्ट बताओ, या सर्विसेज तो services,
video conferencing
video conferencing, तो हम लोग डालते हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के रिगार्डिंग क्या कैटेगरी है देखते हैं। Video cloud based video conferencing services, मान लो हम लोग ये लेते हैं, या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कैमरा है ये भी ले सकते हैं। बोलिए कौन सा ले लो कैटेगरी?
कैमरा वाला लीजिए कैमरा।
कैमरा वाला लेता हूँ, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कैमरा। अब ये हम लोगों ने कैटेगरी ले लिया। इस कैटेगरी में मैं देखना चाहता हूं कि इस कैटेगरी में कुछ है क्या, तो थोड़ा पहले का ले लेता हूं क्योंकि इसकी डिमांड शायद मुझे लगता है कि थोड़ा कम भी हो सकता है, तो हम लोग अक्टूबर मंथ से ले लेते हैं। एक अक्टूबर से लेके थर्टी दिसंबर तक, एक अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, मतलब तीन मंथ में यदि किसी को इस कैटेगरी के रिगार्डिंग ऑल ओवर इंडिया में कोई भी डिपार्टमेंट में के तरफ से कोई भी ऑर्डर गया है तो हम लोग उसको देख सकते हैं।
देखो काफी ऑर्डर्स है, हमको लगा कि कम ऑर्डर्स होंगे, नहीं काफी ऑर्डर्स है, देख सकते हो आप लोग, बहुत ऑर्डर्स है। अब यहाँ पे ऑर्डर्स भी आपको तीन तरीके के मिलेंगे। एक मिलेगा डायरेक्ट, जनरली डायरेक्ट में ही रहता है दो पार्ट, एक होता है डायरेक्ट परचेज और एक होता है एल वन परचेज। शायद एल वन परचेज के बारे में आप लोग काफी सुने होंगे क्योंकि सबसे ज्यादा पॉपुलर यहाँ पे एल वन परचेज ही है, तो एल वन परचेज के बारे में आपने सुना भी होगा। तो यहाँ पे दो पार्ट है, एक डायरेक्ट परचेज और एक है एल वन परचेज। दोनों में आपको डायरेक्ट ही लिखा रहेगा। कैसे पता चलेगा ये एल वन ही या डायरेक्ट है? अमाउंट से। यदि अमाउंट वैल्यू लेस देन पच्चीस हजार हुआ तो समझ लेने का ये डायरेक्ट परचेज है, और पच्चीस हजार से लेके पांच लाख के अंदर है और डायरेक्ट लिखा है, समझ लेने का ये एल वन परचेज है। बीड की कोई लिमिट नहीं, एक रुपया का भी बीड हो सकता है और एक सौ करोड़ का भी बीड हो सकता है। तो यहाँ पे ये डायरेक्ट दिख रहा है, ये भी डायरेक्ट है। तो मुझे बताओ ये जो अमाउंट है thirty two thousand three four तीन लाख तेईस हजार फोर नाइनटी सेवन, ये डायरेक्ट परचेज में परचेज हुआ है। तो ये कैसा परचेज हुआ है, एल वन है या डायरेक्ट परचेज?
एल वन है सर, एल वन।
एल वन है, एल वन है क्योंकि पच्चीस हजार से ज्यादा है और पांच लाख से कम है, तो ये डायरेक्ट परचेज एल वन के थ्रू से हुआ है।
हेलो।
ऐसे आपको मिलेगा, डायरेक्ट है और ये एक लाख के ऊपर है तो ये डायरेक्ट है। अभी सब देखो डायरेक्ट है, ज्यादा से ज्यादा आपको ऑर्डर्स डायरेक्ट में मिलेंगे, क्योंकि आप लोगों को एक चीज तो पता ही होगा, यहाँ पे GEM पे आप लोग आए हो तो थोड़ा तो रिसर्च करके आए ही होंगे, मुझे ऐसा लगता है। जिन लोग नए हैं उनके लिए भी बता देता हूं कि यहाँ पे मैक्सिमम जो है सब मैनेज्ड है। जब मैनेज है तो डायरेक्ट में क्या होता है, श्योर शॉट है। मैं बायर हूं और अमित सर सेलर है, मुझे कोई ऑर्डर अमित सर को देना है तो श्योर शॉट यदि देना है तो डायरेक्ट परचेज में श्योर है कि उनको ही मिलेगा, इसलिए मैक्सिमम ऑर्डर आपको डायरेक्ट मिलेंगे। देखो अभी तक अपने को बीड में नहीं मिला कोई भी ऑर्डर, सब डायरेक्ट, सब डायरेक्ट,
लगा। हेलो। हेलो।
डायरेक्ट, डायरेक्ट। ये देखो एक आया है बीड में इतने देर।
हेलो।
सर यहाँ पे आपको नहीं बोलना है बीच में, यदि आपको कुछ क्वेरी है तो हैंड रेज करना है। हैंड रेज का ऑप्शन अवेलेबल है तो हैंड रेज करो और पूछो, या फिर मेरे लेक्चर खत्म होने का वेट करो, उसके बाद मैं जब क्वेरी बोलूंगा तो आपको बताना है, इससे पूरा क्लास डिस्टर्ब हो जाएगा।
तो आपको एक मिलता है यहाँ पे बीड या आर ए इतने टाइम बाद। इसकी वैल्यू भी दो लाख फोर्टी थाउज़ेंड सात सौ बीस का है। चाहे तो ये एल वन से हो सकता था, पर ये बायर ने बीड के थ्रू से निकाला। तो आप इनके किसी की भी ऑर्डर्स देख सकते हो। ये उड़ीसा का है, ये यूपी का है। आ, ये किनका था ऑर्डर्स जो मुझे बोला वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का ऑर्डर किनका था?
नीलेश शाह
नीलेश सर। आ, सर आपका स्टेट क्या है?
झारखंड सर।
स्टेट महाराष्ट्र।
झारखंड का ही हाँ?
महाराष्ट्र बॉम्बे से हूँ मैं।
महाराष्ट्र महाराष्ट्र से ओके। तो महाराष्ट्र का देखते हैं कोई ऑर्डर है क्या? तो मैं वही ऑर्डर का कॉन्ट्रैक्ट ऑर्डर खोल के आपको दिखाता हूँ। Ministry of power western centre का है। मानेश्वर सेंट्रल दिल्ली उड़ीसा गुजरात जोधपुर उड़ीसा यूपी उड़ीसा गुजरात लद्दाख त्रिपुरा झारखंड का मिला Uttarakhand ministry of road transport Jammu Noida Andaman Orissa Bhopal. तो अपने को अभी यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट का हो सकता है, स्टेट गवर्नमेंट में तो मुझे नहीं मिला। तो अपने नियर बाई जो भी है, फिर मैं एक ऑर्डर खोल के आपको दिखा दूँ। जैसे ये अंडमान का है।
कोई भी ले लो सर आपको फर्क है।
तो यहाँ पे ये ऑर्डर से खोल के दिखा देता हूँ, देखो। आप यहाँ पे सबमिट करोगे, सेम इसका वर्क ऑर्डर आपको यहाँ से डाउनलोड करने को मिल जाएगा। यहाँ पे बायर और सेलर दोनों पता चल जाएगा, कौन से बायर है और सेलर कौन है, ये भी आपको पता चल जाएगा। तो ये आपको, इसीलिए हम इसको ट्रांसपेरेंसी बोलते हैं कि पूरा का पूरा हर किसी को हर चीज के बारे में नॉलेज दे सकते हैं।
Sir sir Aditya sir.
Hello.
Hello Aditya sir वो एक जो राम वाला डिवाइस है ना
हाँ।
जी सर।
अ, दूसरा नीचे वाला आदित्य सर जो अभी माइक ऑन है वो छोड़ के दूसरा वेटिंग लिस्ट में डाल दो।
हेलो।
अमेगो सर्विस
नहीं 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 राम राम।
राम को वेटिंग में डालना है।
दो डिवाइस है उसमें से जो माइक ऑन है वो नहीं डालना है जो माइक बंद है वो वाला डिवाइस वेटिंग पे डाल।
हेलो।
हाँ
माइक ऑन है ना?
हाँ ठीक है, डाल।
क्या?
ठीक ठीक है चलो माइक बंद करो स्टॉप।
Okay sir.
ठीक है, इसीलिए हम इसको ट्रांसपेरेंसी बोलते हैं। क्लियर है? इसमें कोई डाउट्स है?
क्लियर है।
पारस सर।
हेलो।
हाँ बोलिए।
आवाज आ रही है सर आवाज?
आ रही, आ रही, बोलिए।
सर ऐसे एक दूसरा एक कैटेगरी भी दिखाइए ना।
क्या बोले सर?
कैटेगरी दूसरा कोई कैटेगरी।
हाँ अभी आपको देखो सर, यहाँ पे तो हर एक चीज तो करना पॉसिबल नहीं होगा, हम लोग यहाँ पे सिर्फ आपको समझा रहे हैं, बाकी चीज आपको करना है तो आप अपने लैपटॉप में जाके कर सकते हैं। हम यहाँ पे रैंडमली कोई भी एक कैटेगरी लेंगे। यदि यहाँ पे 28 के 28 लोग मुझे बोलेंगे कि हमारा एक एक कैटेगरी ले लो, तो इसी में हमारा 6 दिन चला जाएगा।
हम्म, हम्म,
तो आप लोगों से मैं पूछूँगा, उसमें से कोई भी एक रैंडमली कैटेगरी में चूज करूँगा। यार हर क्लास में ऐसा ही रहेगा, हर एक का फुलफिल तो करना यहाँ पे मुश्किल है। आपके खुद करना है, और खुद करने के बाद आपको कोई डाउट्स आता है तो वो डाउट्स मैं जरूर क्लियर करूँगा।
ठीक है ठीक है। ओके।
सर दूसरा एक था जो डायरेक्ट ऑर्डर अभी आप बोल रहे थे ना, तो वो मैनेज होता है, मतलब कुछ अपने को स्कोप नहीं रहता बाहर के आदमी को बिड वगैरह करके प्रॉपर?
हाँ, डायरेक्ट ऑर्डर में कुछ भी स्कोप नहीं है।
अच्छा, तो उनको ही उनके मत- मुताबिक जाना है उनको, उनको जो लगेगा उसको देना।
हाँ, मैं आपको आगे ये चीजें एक्चुअली ऐसा होना नहीं चाहिए, पर मैं आपको आगे जब क्लास चलेगा तो आपको समझेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है और इसको करने का पीछे का लॉजिक किस तरीके से काम करता है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
आपको जैसे जैसे क्लास आगे बढ़ेगा वैसे वैसे ये सब चीजें आपको समझ में आना चलो चलो जा मतलब चालू हो जाएगा।
हम्म
जो लोग पहले से GEM पे काम कर रहे हैं उनको शायद हमारी बातें समझ में आ गई, पर जो लोग नए हैं उनको थोड़ा दिक्कत जाएगा, तो उनको थोड़ा क्लास को आगे चल, चल जाने दो, तो आपको और चीजें क्लियर होता जाएगा पिक्चर।
हम्म हम्म हम्म, ओके सर।
हाँ बोलिए सर, अमेगो सर्विस।
सर अगर एडमिन मैनेज करना चाहते हो तो जो पैरामीटर अगर समझो हम लोग दे देंगे तो वो हिसाब से अगर वो डालना चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं।
हम्म, हाँ डाल सकते हैं
तो हम लोग पैरामीटर देना पड़ेगा उनको कि क्या डालना है क्या नहीं,
आपके बारे में। यस यस,
है ना सर?
हाँ हाँ हाँ,
ठीक है ठीक है सर।
क्योंकि आपके ऑर्डर है ना सर, तो आप जब तक नहीं देंगे तो आपको कैसे मिलेगा फिर?
हाँ सर, उसका उसका भी सर ये इसमें सब बताएँगे ना सर आप बात।
यस यस सर, जैसे जैसे क्लास जाएगा सर तो एकदम आप टेंशन मत लो, हम आपको एकदम आपको ऑर्डर यहाँ तक हमारी गारंटी रहेगी कि आपको ऑर्डर आपको कैसे मिलेगा उसके लिए हम जिम्मेदारी रहेगी। सिर्फ इतना प्रैक्टिकल ऑर्डर्स दे के दिखाऊँगा।
प्रैक्टिकल बताइएगा सर, प्रैक्टिकल।
ठीक है। डिपार्टमेंट की साइड है कहीं मेरे पास?
डिपार्टमेंट की साइड से एक ऑर्डर दे के दिखाऊँगा, या फिर आपके पास कोई ऑर्डर्स है जो आपको लेना है तो वही ऑर्डर पे हम लोग काम करेंगे।
हाँ अभी ले अभी लेना है तीन चार ऑर्डर है लगे हुए।
हाँ उसमें से कोई भी एक ऑर्डर हम लोग आपको एक आपको डायरेक्ट ऑनलाइन लाइव आपको ऑर्डर दे के दिखा दूँगा।
ओके सर बताइए आगे next।
Thank you sir thank you thank you very much sir continue
मतलब हर एक का नहीं होगा, ऐसा मत सोचो कि सर हर एक का करके दिखा देगा, कोई भी किसी एक का मैं रैंडमली उठाऊँगा।
नहीं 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 सर। हाँ ठीक है ठीक है sir okay thank you thank you.
Yes. चलो तो पहले GEM के बारे में समझेंगे। जितना GEM के बारे में समझेंगे अच्छे से उतना ये सब चीजें हमारे लिए क्लियर होना ज्यादा अच्छा होगा। इसलिए आपको GEM के बारे में प्रॉपर चीजें पता करना पड़ेगा। जितना ज्यादा आप GEM को समझोगे उतना ज्यादा ये सब चीजें आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा। क्लियर हो गया ये तो बात। फिर आ, चलो गौरव सर का कुछ कमेंट्स है, हम यहाँ पे उसके बारे में डिस्कशन नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये एक है GEM बहुत हद तक बोलता है ट्रांसपेरेंसी है, कॉन्टैक्टलेस है, कैशलेस है एंड पेपरलेस है। चलो हम कैशलेस के बारे में तो बोल सकते हैं और कॉन्टैक्टलेस भी बोल सकते हैं, पर अभी तक गवर्नमेंट जब तक काम कर रही है पेपरलेस तो नहीं है। यदि हम लोग एक्चुअल होना चाहिए पेपरलेस, पर पेपरलेस गवर्नमेंट बॉडी में पेपरलेस होना इतना जल्दी इजी नहीं है। हाँ, अमेजन फ्लिपकार्ट सब कुछ सब कुछ ये बराबर है, कैशलेस भी है, अमेजन एंड फ्लिपकार्ट को ले लो, कॉन्टैक्टलेस भी है। हम आप जब कोई ऑर्डर करते हो तो आप क्या किसी से कॉन्टैक्ट करते हो? डायरेक्ट आपको डिलीवरी देता है और ना आपको किसी प्रिंट आउट की जरूरत पड़ती है, तो पेपरलेस भी है। तो कैशलेस एंड कॉन्टैक्टलेस तो काफी हद तक है, मैं मान लूँगा। कॉन्टैक्टलेस भी बहुत नहीं है, कॉन्टैक्ट करना ही पड़ता है। हाँ, पेपरलेस अभी तक GEM पे होना गवर्नमेंट बॉडी के लिए इजी नहीं है। पेपर तो हर चीज के लिए सबमिट करना ही पड़ता है। यहाँ तक कि मैं आपको जब आपको ऑर्डर मिलेगा तो बायर को आपको क्या-क्या पेपर देना है, कैसा फाइल बनाना है, वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो हम लोग वो बायर के सेक्शन में सीखेंगे। इट्स प्रोवाइड, इसमें GEM पे है क्या क्या चीज, ये हमारे लिए एक अच्छा पॉइंट है। It provide tools of e bidding. E bidding मतलब टेंडर। जितने भी थोड़े देर पहले हम लोगों ने टेंडर के बारे में डिस्कशन किया था, जितने भी टाइप के टेंडर्स थे, BOQ bid, custom bid, bunch bid, service bid, product bid, है ना, custom product, custom services, bid to R A. तो ये जो भी है ये सब क्या है, ई बिडिंग है। मतलब टेंडर निकलेगा। ई बिडिंग में क्या होता है, टेंडर निकलता है। जब टेंडर निकलता है तो पोर्टल में आपको डिस्प्ले होता है। टेंडर मतलब बीड्स, जिसको हम लोग बीड बोलते हैं। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है लिस्ट ऑफ बीड। बीड में जाओगे, यदि GEM के पोर्टल को हम लोग एकदम स्टार्टिंग से खोल दें फिर से, Bid and list of bids. यहाँ पे खोलते हैं तो यहाँ पे अपने को बीड्स दिखता है। तो कोई भी बीड्स आप जब खोलोगे तो उसके एक डेज रहता है, एक ड्यूरेशन रहता है कि कब से कब तक यहाँ पे आपको दिखेगा। आप यहाँ पर भी जाके देख सकते हो अपना टेंडर्स। कहा गया ये टेंडर। तो ये टेंडर कब निकला था? 26 बारह से लेके 16 तारीख तक, मतलब अभी 8 बजे तक ये टेंडर आपको यहाँ पे दिखेगा। कब से दिख रहा है ये टेंडर? 26 तारीख से दिख रहा है, से 16 तारीख तक आपको यहाँ पे टेंडर दिख रहा है। तो कोई भी यहाँ पे टेंडर ढूंढ सकता है और सर्च करके यदि आपको ये टेंडर दिख गया तो आप भी ये टेंडर भर सकते हो। तो हर किसी के लिए एक इनवाइटिंग है ये टेंडर, मतलब इनवाइट करना। बायर इनवाइट किया है सभी सेलर को, जो इनको ये पोर्टल, ये जो भी उनको प्रोडक्ट चाहिए या सर्विसेज चाहिए, जो भी सेलर या सर्विस प्रोवाइडर ये चीजें दे सकता है, वो इस टेंडर को भर दो, अपना रेट दे दो, जो सबसे कम रेट में कोट करेगा उनको ये टेंडर मिल जाएगा। तो ये किसके लिए? सबके लिए ओपन है, मतलब हर किसी को ये टेंडर दिखेगा। यदि आप अपने पोर्टल में भी लॉगिन करेंगे या विदाउट लॉगिन देखेंगे, लिस्ट ऑफ बीड्स में जाएँगे, तो जैसा मुझे दिख रहा है ऐसा ही सेम आपको भी दिखेगा, यही बीड्स आपको भी नजर आएँगे। तो आप चाहो तो ये भर सकते हो, हम भी भर सकते हैं, आप भी भर सकते हो। तो हर किसी के लिए ये कॉमन है। ठीक है, क्लियर हो गया?
ये बिट्स में जो डॉक्यूमेंट्स लगते हैं गवर्नमेंट के
हाँ
डिपार्टमेंटल जो ऑथराइजेशन वगैरह जो ऑफिसर लगाता है रिजेक्ट के वगैरह।
हाँ, वो फिर एज पर डॉक्यूमेंट्स वो पार्ट रहेगा कि डॉक्यूमेंट जो भी बोले हैं वो डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। ये तो इंडिविजुअल कंपनी, हाँ हाँ हाँ, वो तो मैं सिर्फ यहाँ पे अभी ओवरव्यू बता रहा हूँ
तो आप बताएँगे ना कौन कौन डॉक्यूमेंट रहेंगे? ओके ओके.
है क्या चीज, बीड को समझना है। ठीक है, तो ये हमारा बीड है। हमने और एक चीजों के बारे में GEM पे डिस्कशन किया, बीड के साथ रिवर्स ऑक्शन, इसके बारे में हम थोड़ा आगे डिस्कशन करते हैं। और एक है डायरेक्ट प्रोक्योरमेंट, जो हम लोग ऑर्डर्स में अभी देख रहे थे, याद है आप लोगों को? थोड़ी देर पहले हम लोग ऑर्डर्स देख रहे थे, डायरेक्ट का ही डायरेक्ट, सिर्फ डायरेक्ट डायरेक्ट दिख रहा था। तो ये जो डायरेक्ट है, ये डायरेक्ट में दो बोले था मैंने, एक बोला था डायरेक्ट परचेज और एक डायरेक्ट परचेज में ही एक पार्ट है जिसको बोलते हैं एल वन परचेज।
L one.
पच्चीस हज़ार से यदि ऊपर का वैल्यू रहा, ऑर्डर वैल्यू, हम लोग यहाँ पे ऑर्डर वैल्यू की बात कर रहा हूँ, ना कि क्वांटिटी। ऑर्डर वैल्यू, मान लो मुझे दस पेन चाहिए, एक पेन की कीमत है पाँच हज़ार, तो दस पेन की कीमत कितनी हो गई? पचास हज़ार।
पचास हजार।
तो पचास हज़ार यदि हो गया तो पचास हज़ार पच्चीस हज़ार से ज़्यादा हो गया, तो फिर ये क्या होगा? एल वन होगा। सेम मुझे अभी पाँच हज़ार के ही पेन खरीदने, पर सिर्फ़ चार या पाँच पेन खरीदने, तो पच्चीस हज़ार के अंदर हो गया, तो ये डायरेक्ट परचेज होगा। तो डायरेक्ट परचेज का ही दोनों पार्ट है, दोनों में डिफरेंस क्या है? डायरेक्ट परचेज में एकदम अमेजन जैसा है कि आप पसंद करो, आपको जो भी चीज़ें पसंद आ रहा है डायरेक्ट आप ऑर्डर कर दो। अमेजन में क्या करते हो या फ्लिपकार्ट में क्या करते हो, आपको जो भी चीज़ें पसंद आती है आप उनको ऑर्डर प्लेस कर देते हो। ये हो गया डायरेक्ट परचेज। एल वन में क्या है, जो पच्चीस हज़ार से ज़्यादा है और पाँच लाख के कम है, यहाँ पे कंपेयर करना पड़ता है। कंपेयर जैसे कि कोटेशन बेस्ड, जो लोग GEM से पहले काम कर रहे थे, ऑफलाइन मोड में काम कर रहे थे, कोटेशन के तौर पे काम किया है क्या कोटेशन बेस्ड पे आप लोगों ने कोई
जी सर किया है।
किया है ना? कोटेशन में क्या करते थे हम लोग, तीन कोटेशन देते थे देते थे और उसमें से तीनों कोटेशन में जो सबसे कम रेट में होता था उसको ऑर्डर दे दिया है ना।
तीन कोटेशन लेते थे, प्लेस करते जी।
यही चीज़ यहाँ पे ऑनलाइन हो गया है। ऑनलाइन में जो कोटेशन होगा ये GEM खुद डिसाइड करेगा। अभी यहाँ पे आपको डिसाइड नहीं करना है, आपको कोटेशन देने की ज़रूरत नहीं। ऑल ओवर इंडिया में जो सबसे कम रेट में देगा ऑर्डर उसको चला जाएगा। ऑल ओवर इंडिया में वो प्रोडक्ट जो सबसे कम रेट में देगा ऑर्डर उनको चला जाएगा। मतलब यहाँ पे विथ कंपेयर, कंपेयर करने के बाद जो सबसे कम रेट में देगा ऑर्डर उनको जाएगा। कंपैरिजन का रूल क्या है? तीन अलग अलग ब्रांड के साथ कंपेयर करना पड़ेगा। मान लो मुझे लैपटॉप लेना है, तो लैपटॉप यदि लेना है तो मैं एचपी के साथ एचपी को कंपेयर नहीं कर सकता। एचपी के साथ मुझे डेल, एसर या दूसरा कोई ब्रांड को कंपेयर करना पड़ेगा। और सेलर भी एक नहीं होना चाहिए। मान लो मेरे ही तीन प्रोडक्ट है, मैंने ही तीन कोटेशन दिया, ऐसा भी नहीं चलेगा। तीन अलग अलग सेलर भी होने चाहिए। <clears throat> मतलब इसमें दो रूल्स काम करेंगे। पहला, जो सबसे कम रेट होगा ऑर्डर उसको जाएगा।
हेलो।
तीन कंपैरिजन में।
आवाज आ रही है क्या सर मेरी?
हाँ आ रही है मैडम।
तीन कंपैरिजन में कंपेयर कौन करेगा? GEM खुद करेगा। आप यहाँ पे कंपेयर नहीं कर सकते। जो मेरा ही ऑर्डर हमें ऑर्डर मिल जाओ फर्स्ट तुरंत, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। GEM खुद बताएगा जो सबसे कम रेट में कौन दे रहा है। सेकंड, तीन अलग अलग ब्रांड के प्रोडक्ट होने चाहिए और तीन अलग अलग सेलर भी होने चाहिए। इसको बोलते हैं एल वन परचेस, जिसकी लिमिट है पच्चीस हजार से ज्यादा, पाँच लाख से कम। इसको हम लोग एल वन परचेज बोलते हैं। समझ में आया? डायरेक्ट परचेज और L one purchase. Direct purchase एकदम बिल्कुल अमेजन या फ्लिपकार्ट का फील पकड़ लो। और यदि आप लोग एल वन बोलेंगे तो यदि आप लोगों ने कोटेशन बेस में काम किया है तो सेम एक कोटेशन बेस की तरह है, पर वो ऑफलाइन होता था, यहाँ पे ऑनलाइन होगा। तो ये हो गया दो तरीके का, एक हो गया ई बिडिंग और एक हो गया डायरेक्ट प्रोक्योरमेंट। और एक है रिवर्स ऑक्शन। रिवर्स ऑक्शन पता है? ऑक्शन पता है क्या? ऑक्शन बोली सुना है? बोली आप लोगों ने?
नीलामी जिसको बोलते हैं।
नीलामी, बराबर।
जी सर।
बोली मतलब नीलामी, ऑक्शन बोलते हैं। ऑक्शन देखा है क्या?
जी सर।
देखा है। कहाँ पे देखा?
सर कभी कभी ये बस स्टैंड सैरात वैरात का नीलामी होता है।
बराबर है, ऑक्शन देखा है। चलो, ऐसा बोल रहे हैं काफी लोगों ने कि नहीं देखा है, जैसे कि शुभम सर बोल रहे हैं कि मैंने ऑक्शन नहीं देखा, पर मुझे लगता है कि चलो आप लोगों ने ओरिजिनल में ऑक्शन नहीं देखा है, पर मूवीज में जरूर देखा होगा ऑक्शन।
पॉन्ड्स वॉन्ड्स का होता है।
हम्म।
पहले के मूवीज आते थे, देखो जितेंद्र वगैरह के मूवीज, उसमें घर की बोली लगते हुए देखा नहीं क्या? घर की बोली लगती है, मैं इतना पैसा दूँगा, ये बोलता है नहीं मेरा इतना होगा। या अभी यदि नया हम लोग बोलेंगे तो आईपीएल बहुत पॉपुलर है, आईपीएल में बोली लगता है, इस प्लेयर को ये इतना पैसा दूँगा, आगे वाला बोलता है नहीं मैं इतना दूँगा, तो जो सबसे ज्यादा बो, बोली लगाता है उसको मिल जाता है, है कि नहीं?
हम्म।
तो बोली हम लोगों ने सुना है। <clears throat> अभी यहाँ पे यदि हम लोग ऑक्शन के बारे में बात करेंगे तो ऑक्शन दो पार्ट है। हम लोग अभी जो ऑक्शन के बारे में बात कर रहे थे वो ऑक्शन है फॉरवर्ड ऑक्शन, मतलब वहाँ पे बोली क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है ना, बोली यहाँ पे क्या होता है, बढ़ता है। और यहाँ पे जो बोली है वो है रिवर्स ऑक्शन। रिवर्स ऑक्शन मतलब यहाँ पे बोली घटेगा,
घटता है।
इसीलिए हम इसको बोलते हैं ऑक्शन में दो पार्ट। फॉरवर्ड ऑक्शन आप लोगों ने सुना है, फॉरवर्ड ऑक्शन में और बड़ी बड़ी बोली कहाँ लगती है? यदि हम लोग गवर्नमेंट पोर्टल के बारे में बात करें पहले तो जब आरटीओ वगैरह गाड़ी पकड़ती है तो उसकी भी बोली लगती है।
है ना? जो आपका रिवर है तो रिवर में सैंड उठाने के लिए बोली लगती है, जो कौन कितने पैसे में लेगा रिवर्स को, इतने साल के लिए लीज में ले लो तो उसकी भी बोली लगती है। या यदि हम लोग गाँव, यदि हम लोग एकदम विलेज एरिया में बात करूँगा, पंचायत समिति में बात करूँगा, तो पंचायत समिति में जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी होती है, जैसे कि गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी बोलूँगा तो गवर्नमेंट ने कुछ तालाब वगैरह खोद के रखा होता है, तो उसमें आ, जो मछली की खेती होती है, फ़िश की खेती करने के लिए, उसके भी नीलामी होती है। तो ऐसे बहुत सारी चीजों का यहाँ पे नीलामी होता है, पर वो सब फॉरवर्ड ऑप्शन था। मतलब हम गवर्नमेंट से क्या कर रहे थे, ये सब चीजें खरीद रहे थे, गवर्नमेंट से हम लोग खरीद रहे हैं ना, और उसके बदले गवर्नमेंट को पैसा दे रहे हैं। रिवर्स ऑक्शन में सेम होगा, आप गवर्नमेंट से खरीदोगे नहीं, गवर्नमेंट को बेचोगे और उसके बदले गवर्नमेंट से पैसा लोगे, पर बोली के रूप में। यहाँ बोली बढ़ता है, यहाँ पे बोली घटेगा। मतलब आप गवर्नमेंट को मान लो पाँच लैपटॉप चाहिए, अभी पाँच लैपटॉप तो चाहिए, पाँच लैपटॉप का आप लोगों ने कोट किया है, पाँच लोगों ने कोट किया है, जो मैं पचास हजार में दूँगा एक लैपटॉप, मतलब ढाई लाख में, किसी ने तीन लाख बोला है, किसी ने साढ़े तीन लाख बोला है, किसी ने दो लाख अस्सी हजार बोला है, सब लोगों ने अपना अपना बोली बोल दिया है। पर गवर्नमेंट ने अभी क्या बोला, चलो अभी आप लोग दस बजे से लेके छह बजे तक और बोली लगाओ, और मुझे ढाई लाख रुपया तो सबसे कम रेट आया है, अभी ढाई लाख से भी कम में कौन दे सकता है। तो पल्लवी मैडम आ गई और बोली मैं two lakh forty five thousand में पाँच लैपटॉप दे दूँगा। तब तक अमित सर आए, ऑनलाइन उसने देखा कि पल्लवी मैडम ने दो लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड लगा दिया है कोट, चलो मैं two lakh forty three thousand में ही दे दूँगा। ऐसे बोली घटते हुए निकलेगा। और उस टाइम पे जो सबसे छह बजे तक जो सबसे कम में बोली लगाएगा उनको वो ऑर्डर मिल जाएगा। ये होता है रिवर्स ऑक्शन। बोलिए अमित सर।
सर ये बोलना था कि ये जो रिवर्स ऑक्शन होगा ये मतलब जो टाइम है उसके बाद ये स्टार्ट होगा। जो मेरा एक टाइम बीड का टाइम है।
हाँ, टाइम से बात, उनको एक टाइम दिया जाएगा, बराबर।
तो बीड क्लोज होने के बाद ना
बीड क्लोज होने के बाद
बाद। और उसमें पार्टिसिपेट सारे लोग करेंगे कि उसमें जो
नहीं, उसके भी कुछ नॉर्म्स होते हैं, वो नॉर्म्स के अकॉर्डिंगली करेंगे।
Okay sir.
Ashok sir please आप जो है ना उनसे कांटेक्ट करो, मैं आपको नंबर चाहे तो अशोक सर को प्रोवाइड करता हूँ। प्लीज आपको कोई भी डाउट्स है ना टेक्निकल, तो आप इनको कांटेक्ट कर लो, आपका ऑडियो वो लोग एनीडेस्क से कनेक्ट करके देंगे। देखो मैंने आपको कॉन्टैक्ट नंबर चैट बॉक्स पे डाला है।
आपको ऑडियो कनेक्ट करने का बता देंगे वो। तो ये यहाँ पे तीन चीजें हैं, क्या क्या? ई बिडिंग जो मैंने बताया, रिवर्स ऑक्शन और डायरेक्ट परचेज। डायरेक्ट परचेज में भी दो पार्ट, एल वन परचेज और डायरेक्ट परचेज। तो यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे होता है, और यहाँ पे प्रोडक्ट और सर्विसेज है, वर्क नहीं है। टेंडर यदि हम बात करेंगे तो तीन तरह का होता है, देखा होगा आप लोगों ने। यदि हम लोग टेंडर कैटेगरी की बात करेंगे तो गुड, सर्विसेज और वर्क होता है। तो वर्क यहाँ पे नहीं है, वर्क ई प्रोक्योरमेंट में ही है। गुड्स एंड सर्विसेज GEM पे शिफ्ट हो गया। तो यहाँ पे गुड्स और सर्विसेज आपको GEM पे मिलेगा, चाहे वो गुड्स हो या सर्विसेज हो। हाँ पारस सर बोलिए। पारस सर
सर ये बीबी और रिवर्स ऑप्शन दोनों अलग ही होगा टोटल में।
क्या बोले सर?
ये जो बीडिंग है बीडिंग वो और रिवर्स ऑप्शन दोनों अलग अलग होगा।
दोनों अलग अलग। बीड में रेट एक बार कोट करते हैं, रिवर्स ऑक्शन में आप बार बार रेट कोट कर सकते हो।
वो पर्टिकुलर अलग ही हो ना दोनों अलग ही होगा।
हाँ दोनों अलग होगा ना सर। चलिए ठीक है, तो हम लोग आगे के पार्ट में चले। और किसी को कोई डाउट्स है? हाँ शेख सर बोलिए ना।
सर वर्क्स में और सर्विसेज में क्या डिफरेंस है सर?
हाँ वर्क जैसे कंस्ट्रक्शन वर्क, आ, उसके बाद आपका आ जाएगा, मतलब कंस्ट्रक्शन वर्क में कोई भी आपको, जैसे यदि पंचायत समिति बात करेंगे तो आंगनबाड़ी बिल्डिंग बांधना, स्कूल बांधना, है ना, बिल्डिंग बाँध के देना, हॉस्पिटल, तो ये सब हो गया।
ओके। ओके ओके
फैब्रिकेशन वर्क हो गया, है ना।
तो कॉन्ट्रैक्ट के लिए सही हो गया।
हाँ तो ये वर्क हो गया। सर्विसेज, मैन पावर देना, सिर्फ आप लेबर सप्लाई कर रहे हो तो हो गया।
ओके
आप आपकी जो गाड़ी है, व्हीकल है, उसको हायरिंग पे दोगे तो सर्विसेज हो गया। अभी जैसे आप लोग बोल रहे थे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, तो उसकी कोई सर्विसेज है, क्लाउड हम लोग प्रोवाइड करेंगे, तो ये सर्विसेज हो गया। प्रिंटिंग सर्विसेज होता है, प्रिंट प्रिंट करके उनको देते हो, प्रिंटिंग के सर्विसेज, तो ये सब सर्विसेज हो गए।
जी thank you.
Sir आप एक बार ई बिडिंग और इसका ये बताएँगे क्या डायरेक्ट रिक्रूटमेंट का?
ई बिडिंग में होता है मैडम कि टेंडर आपको ऑनलाइन पोर्टल पे दिखता है, आप उस टाइम से बीच में कभी भी टेंडर भर सकते हो।
ओके।
जैसे यहाँ पे जो भी टाइम दिया रहेगा उसके अंदर आप कभी भी टेंडर को भर सकते हो। ये ई बिडिंग है। डायरेक्ट परचेज में ये बिड नहीं निकलता, मतलब कोई अनाउंसमेंट नहीं करता बायर जो मुझे ये चीज खरीदना है। यहाँ पे बायर क्या बोल रहा है, 26 तारीख से लेके 16 तारीख तक आपको बता रहा है कि मुझे ये खरीदना है, जिसको कोट करना है कोट करो।
ओके।
डायरेक्ट परचेज में आपको पता भी नहीं चलेगा बायर को चाहिए।
लेकिन सर मैं ये कहना चाह रहा
ओके तो वो कहाँ पे दिखेगा फिर वो डायरेक्ट परचेस कहाँ पे दिखेगा?
वो नहीं, कहीं पर भी नहीं। डायरेक्ट कहीं नहीं।
सर मैं ये कहना चाह रहा था
कहीं पर भी।
एक मिनट महेश सर, मोहन सर बीच में नहीं बोलना है।
जो डायरेक्ट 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 परचेज में एल
जब हमारा किसी के साथ डिस्कशन चल रहा है तो उनके साथ पूरा क्लोज होना चाहिए। आपको बीच में कुछ पूछना है तो हैंड रेज करो और पूछो। हाँ महेश सर, महेश बोलिए सर।
अ, यहाँ पे जो दिखता है ई बिडिंग का दिखता है तो ये डायरेक्ट परचेस हम कहाँ से कर सकते हैं फिर वो?
हाँ, डायरेक्ट परचेज बायर करेगा मैडम, यहाँ से आप कुछ भी नहीं कर सकते।
ओके।
बायर, अभी जैसे आपको अमेजन पे कुछ चाहिए या फ्लिपकार्ट पे कुछ चाहिए तो आप अनाउंसमेंट तो करते नहीं।
ओके।
आप जो बायर सेलर है उनके पास जो बेचने वाले, आप उनको बताते हो क्या मुझे ये चाहिए ये चाहिए, आप दो मुझे रेट अपना?
हाँ हाँ यस। नहीं।
नहीं, आप डायरेक्ट आपको जो चाहिए आप खरीद लेते हो, जिसका रेट अच्छा लगा उनसे आप खरीद लेते हो, बराबर है ना। सेम ये डायरेक्ट परचेज, वही सेम आपको यहाँ पे डायरेक्ट परचेज है।
ओके।
पर टेंडर निकालना मतलब आप अभी अनाउंसमेंट कर रहे हो मुझे घर बांधना है, तो आपने बड़े बड़े बोर्ड्स में डाल दिया पूरे सिटी में, मुझे इतने, मुझे एक घर बांधना है, दस करोड़ का एक घर बांधना है, तो जो भी इन लोग इनवाइट है आप आ जाओ और अपना रेट कोट करो, तो ये हो गया बिड।
ओके।
क्लियर हो गया मैडम?
तो इसमें अ, हम रेट बार बार ये कर सकते हैं क्या कोट कर सकते हैं एक ही बार कर सकते हैं यूडिंग में?
नहीं नहीं, एक ही बार बिड में एक ही बार कोट कर सकते हो, ऑक्शन में बार बार कर सकते हो, रिवर्स ऑक्शन में।
एक ही बार। ओके।
क्लियर है?
हाँ यस सर।
चलो, अमेगो सर्विस।
सर वो डायरेक्ट जो परचेस वाले हैं जो बायर और सेलर उनको ही जो टेंडर दिखेगा बाकी किसी को दिखेगा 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 नहीं।
हाँ, आ, किस किसमें? डायरेक्ट में?
हाँ डायरेक्ट में।
डायरेक्ट में टेंडर नहीं निकलेगा ना सर। आप वही मैं आपको, हाँ मैं आपको क्या बोला कि ये आप लोग बिल्कुल अमेजन को पकड़ लो कि आपको आई, मान लो आईफोन खरीदना है, तो क्या आप आईफोन के लिए बताते फिरते हो क्या सभी जितने भी अमेजन पे लोग हैं, सेलर है, बेचने वाले, उनको कांटेक्ट करके बताते हो क्या मुझे आईफोन चाहिए, मुझे आईफोन चाहिए, अपना रेट दे दे दो?
टेंडर ही नहीं निकलेगा। अब डायरेक्ट नहीं नहीं। नहीं नहीं।
आप अपना खरीद लेते हो, तो बायर भी वैसा ही अपना खरीद लेगा उसको जो चाहिए, किसी को भी पता नहीं चलेगा। ये डायरेक्ट
अच्छा अच्छा। और रेट डिसाइड कैसा करेंगे? जो ये जो सेलर है समझो सर्विस वाले है और रेट डिसाइड डिसाइड करेंगे कि उन वो डायरेक्ट बायर है।
कौन? हाँ, ये बायर डिसाइड करेगा जो मुझे कम रेट में कौन दे रहा है।
अच्छा।
अभी आपको आईफोन अमेजन पे पाँच जगह पे रेट मिल रहा है, मान लो कहीं पर सत्तर हजार में मिल रहा है, कहीं पैंसठ हजार में मिल रहा है, कहीं पर सिक्सटी थ्री थाउजेंड में मिल रहा है, कहीं साठ हजार में मिल रहा है, वही आईफोन कोई पचहत्तर हजार में भी दे रहा है, तो आप कौन, कौन सा वाला खरीदोगे?
हम्म। हम्म हम्म।
कम रेट पर।
जो सबसे कम रेट में दे रहा है तो सेम वो जो सबसे कम रेट में देगा बायर उससे खरीद लेगा।
हम्म ठीक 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 है। ओके।
मोहन सर।
विचारा कोई क्वेश्चन।
Hello sir.
सर मैं ये पूछना चाह रहा था
हाँ बोलिए।
जो जीरो से पच्चीस तक तो सर हम डायरेक्ट कर लेंगे ठीक है?
हाँ।
पच्चीस से पाँच के बीच में जो हम एल वन बनाएंगे ठीक है?
हाँ।
तो उसके लिए कोई टाइम पीरियड होता है क्या एल वन अप्रूव होने के अप्रूव होने में?
क्या बोले?
जो पच्चीस से ऊपर एल वन बनाएंगे पाँच लाख के बीच में
हाँ हाँ। हाँ।
तो उसमें कोई टाइम पीरियड होता है चौबीस घंटे अड़तालीस घंटे?
नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं, कभी भी खरीद सकते नहीं, कोई टाइम
हम्म? क्योंकि अभी हमने तो अभी एक एल वन बनाया था ठीक है?
वो आपने क्या किया था वो हम लोग आगे देखो, आपको शायद आपकी गलती क्या है शायद आपको पता चलेगा, या फिर हम लोग जब ऑर्डर निकालेंगे तो आपको वो चीजें पता चलेगी।
ठीक है ओके सर आगे बढ़िए।
पारस सर।
हाँ जी सर, ये डायरेक्ट परचेज में पता कैसे चलेगा कि वो तो डायरेक्ट आप बोल रहे कि परचेज कर लेगा बायर बायर हाँ वो बायर डायरेक्ट परचेज कर लेगा आप बोल रहे हो, हमको वो डायरेक्ट वो परचेज जो कर रहा है वो डायरेक्ट सेल करना है तो वो कैसे होगा?
हाँ। क्या होगा डायरेक्ट परचेज में? हाँ। सर आपकी आवाज जो है मुझे क्लियर नहीं आ रही है, बहुत ही कम आ रही है और ऐसा लग रहा है कि आप अपने आप में ही रख रहे हो।
हमको डायरेक्ट
थोड़ा सा लाउड बोलिए।
हेलो।
पारस सर।
हाँ सर, आ रही है आवाज़?
हाँ थोड़ा लाउड बोलिए सर, थोड़ा लाउड बोलिए।
तो मैं ये बात बोल रहा हूँ कि डायरेक्ट परचेस में हमको डायरेक्ट ऑर्डर लेना है सेलर को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तो हम वो कैसे ले सकते हैं?
हाँ। हाँ। कैसे ले सकते हैं वो जब हम सिखाएंगे तो बताऊंगा, अभी हम लोग कुछ सिखा नहीं रहे, सिर्फ होता क्या है ये बता रहे।
ओके।
लेना कैसे है वो उसके लिए तो क्लास हमारा अभी खत्म तो हुआ ही नहीं, तो जब करेंगे तो आपको पता चलेगा ऑर्डर लेते कैसे है ना।
ओके और ये और ये जो आप बोल रहे थे twenty five thousand to five lakh तक का, उसमें भी वो डायरेक्ट परचेज होता है?
हाँ। हाँ होता है ना।
और मतलब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का भी डायरेक्ट परचेज होता है और पाँच लाख
हाँ होता है डायरेक्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक डायरेक्ट परचेज, पच्चीस हजार से पांच लाख भी डायरेक्ट परचेज होगा पर एल वन के साथ
कंपेयर हाँ वो कंपैरिजन के साथ।
विथ कंपैरिजन, बराबर।
हाँ, Thank you.
Bipin sir.
Hello sir. Sir आवाज आ रहा है क्या?
Bipin sir. Jagtap sir please, मैं जिनका नाम लूंगा वही। बिपिन सर।
हेलो।
हाँ।
हाँ जी सर, मैं ये बोल रहा था जो डायरेक्ट परचेज आप बता रहे हो पच्चीस हजार रुपये तक, ठीक है, तो वो क्या है कि वो तो समझ गए मोस्टली लोकल में ही वो होगा, ठीक है, बट उसमें जो डॉक्यूमेंटेशन होगी वो ऑफलाइन ही होगी क्या?
हाँ। हम्म हम्म। डायरेक्ट परचेज में कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं। आप अमेजन से खरीदते हो कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह देते हो क्या, या कोई मंगाते हो क्या, सेलर से डॉक्यूमेंट्स लेते हो क्या, बायर से?
नहीं, डॉक्यूमेंटेशन सर वहाँ पे जब आप जैसे कि
आप अमेजन से कोई चीज खरीदना है, कोई एक टीवी खरीदना है।
हेलो।
हाँ बोलिए।
जैसे कि अमेजन पे हम मंगाते हैं सर, आपकी बात ठीक है, डॉक्यूमेंटेशन नहीं होती, बट स्टार्टिंग में जब अकाउंट वगैरह बनाते हैं तो सभी
हाँ वो तो जो अकाउंट रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो तो दोनों को फॉलो करना पड़ेगा, बायर को भी और सेलर को भी।
अपडेट होता है ना।
अकाउंट से बनाएंगे, पर आप कुछ खरीदते वक्त आप उनसे कोई डॉक्यूमेंट्स लिया बायर से, ए सॉरी सेलर से,
अच्छा। नहीं।
तो यहाँ पर भी आपको कोई डॉक्यूमेंट्स, आपको, आप यहाँ पे क्या हो, सेलर हो, तो आपको यहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट्स बायर को देने की जरूरत नहीं है।
हाँ जी सर। जी। ठीक है सर, thank you.
एकदम डायरेक्ट Purchase को एकदम आप समझ लो कि आप अमेजन पे चीज खरीद रहे हो, तो बायर, आप सिर्फ समझ लो बायर को क्या चाहिए, तो आपको अमेजन पे क्या चीजें आप जब खरीदते हो तो क्या चाहिए, सेम बायर को वही चीजें चाहिए होगा, एकदम वही फील कर लो,
अच्छा। जी सर, ठीक।
ज्यादा एकदम कंफ्यूज नहीं होना। इसीलिए मैंने एकदम सीधा एग्जांपल अमेजन को लिया कि आप लोग वहां से कुछ ना कुछ खरीदे हो, लेने का पीछे का लॉजिक भी वही है कि आपको समझने में इजी हो जाए, कंफ्यूज ना हो आप, है ना।
नहीं सर, समझ गया। जी सर। जी।
जगताप सर।
Hello sir.
हाँ बोलिए।
हां, माझे दोन पॉईंट आहेत. तर अ, पहिला आहे की अ, जे पंचवीस हजारापर्यंत डायरेक्ट परचेस करतो आपण, तर अ, त्याच्यासाठी कंपेअर करावं लागतं का?
हो बोला ना। हाँ,
का डायरेक्ट आहे त्या रेटने?
पच्चीस हजार से ऊपर है तो कंपेयर करना पड़ेगा।
पंचवीस हजारापर्यंत जर असेल तर?
और नहीं नहीं नहीं, कंपेयर कंपेयर करायची गरज नाही सर।
हो. आणि मग ते आपल्याला जेमवरूनच ती ऑर्डर प्लेस करावी लागते का?
हो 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 सर, GEM थ्रू।
GEM थ्रूच? आणि दुसरा एक पॉईंट असा आहे, कन्स्ट्रक्शनमध्ये आहे ना, जर अंगणवाडीचं काम असेल तर त्याला जर स्किल आणि स्किल लेबर सर्व्हिसमध्ये टाकले, मटेरियल सर्व्हिसमध्ये टाकले, तर ते दाखवता येतं का जेमवरती?
हाँ हो, सर्व्हिसमध्ये टाका. हो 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 सर, दोन्ही आहे त्याच्यामध्ये, प्रोडक्ट पण आहे आणि सर्व्हिसेस पण आहे.
हा, पण ते आता काम वर्क्समध्ये येतं ते, परंतु ग्रामपंचायतीकडून जर आपण काम घेतलं ते विदाऊट टेंडर करता, तर आप
सर सर बघा, तुम्ही तुम्ही मॅनेज करणार आहे तर कसं पण मॅनेज करू शकता, तो तुमच्यामध्ये आहे.
हा ह्याच्यावरती येऊ शकतंय तसं. ओके.
बरोबर आहे.
हां हां, ठीक आहे सर, ओके.
साजिद सर.
जी सर, हेलो सर।
हाँ बोलिए।
सर मैं ये पूछना चाह रहा था, जैसे इसमें हम रेट कंपेयर कर सकते हैं इसमें हम भी?
आ, आप मतलब एज ए सेलर
हाँ सर, एज ए सेलर हम रेट कंपेयर कर सकते हैं।
आ, कर सकते हो, पर सर सेलर को फील वो नहीं मिलता जो बायर को मिलता है, मतलब प्रॉपर कंपेयर नहीं होता, पर कर सकते हो, पर प्रॉपर नहीं होगा।
अच्छा। ओके। तो वो सर, ओके, तो सर बताएंगे किस तरह से करना है वो हमें?
पर अभी मैं वो सब चीज किसका काम है, बायर का, तो जब मैं बायर पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा कैसे करना है यहाँ पे, उसके बारे में हम बिल्कुल अभी डिस्कशन नहीं करेंगे।
ओके। ओके, और दूसरा चल ये,
जैसे जैसे क्लास आगे बढ़ेगा वैसे वैसे मैं वो चीजें बताते जाऊंगा।
ठीक है सर। ठीक है सर। और एक क्वेश्चन मेरा ये था सर, इसमें हम कोई चीज़ खरीद भी सकते हैं, हम भी खरीद सकते हैं इसमें या नहीं खरीद सकते हम इसमें?
सर, ये चीजें तो पहले ही हम लोगों ने डिस्कशन किया कि खरीद सिर्फ गवर्नमेंट से, इसीलिए तो government e market है।
ओके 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 ठीक है सर। और एक क्वेश्चन मेरा लास्ट क्वेश्चन है सर।
पल्लवी मैडम। हाँ बोलिए बोलिए बोलिए।
सर मेरा क्वेश्चन ये था, जैसे आपने स्टार्टिंग में बताया था कि हमें अलग अलग पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना होता है, लेकिन यहाँ पर हमें रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा, तो हमें किसी भी पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा सर, सिर्फ GEM पे ही आना पड़ेगा हमें।
हाँ। जब GEM पे रहा तो आप GEM के सभी काम हर एक डिपार्टमेंट वाइज यहाँ रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है।
अच्छा, तो सारा सब कुछ सभी डिपार्टमेंट्स का यहीं से हो जाएगा operate sir.
हाँ, सब, सब Department का एक रजिस्ट्रेशन सब डिपार्टमेंट के लिए हो गया।
Okay sir, okay okay thank you sir, thank you.
Pallavi madam.
Sir वो अभी आपने बोला पच्चीस हजार के नीचे के बिड के लिए, उसके लिए भी थ्री बिड्स कंपलसरी रहते हैं?
नहीं मैडम, बीड अलग हो गया और डायरेक्ट परचेज अलग हो गया।
ओके, तो डायरेक्ट परचेज के लिए जो लोएस्ट होगा वही होगा।
बीड करना है वो नहीं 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 नहीं, वहाँ पे आप किसी को भी ऑर्डर दे सकते हो।
ओके।
जैसे कि हम लोग GEM पे अभी देखो, GEM पे मार्केट खोलो, GEM का, ये GEM का हम लोग मार्केट खोलते हैं।
हाँ।
बोलिए क्या ले लूं प्रोडक्ट?
हम्म, कुछ भी ले लो। बेंचेस।
एलईडी लाइट, बेंच,
अच्छा चलेगा, एलईडी भी ओके।
एलईडी लाइट ज्यादा चलता है और डस्टबिन ज्यादा चलता है, इसलिए हम लोग ज्यादा इसको ले लेते हैं। ऐसे बेंचेस भी ले सकते हैं, जो भी लेंगे।
ओके। हाँ।
जैसे कि आप लोग सर्च करते हो अमेजन फ्लिपकार्ट पे, ऐसे ही आप लोग यहाँ पे हम लोग सर्च कर सकते हैं।
हम्म।
सर्च कर दिए, यहाँ पे सिर्फ कैटेगरी आएगा, तो आपको कैटेगरी देखना है। LED street light, LED street light, LED street light का दिख रहा है आपको? LED street light, LED street light, category का नाम बदल तो नहीं दिया इन लोगों ने, पहले तो था LED street light inverter based. हाँ, शायद आप, मुझे लग रहा है कि कैटेगरी कुछ बदल दिया इन लोगों ने, अभी इन्वर्टर बेस्ड कर दिया, अलग अलग कर। चलो हम लोग एक इन, ले लेते हैं LED inverter based LED street light. नहीं, इसमें अभी एक ही प्रोडक्ट है, बेंचेस ही ले लेता हूँ। देखो अभी सर कैटेगरी बदल दिया, वो आगे पता चलेगा अपने।
हाँ चलेगा।
बेंचेस, बेंचेस अभी बम्बू के अकॉर्डिंग बेंचेस है, work benches, benches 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 benches, garden benches है, स्टील बेंचेस है, गार्डन बेंचेस पे जाते हैं।
हाँ।
देखो अभी प्रोडक्ट है।
हाँ।
अभी सबसे यहाँ पे हम लोगों ने फिल्टर क्या लगाया, लो टू हाई, तो सबसे कम कितने में है, आठ हजार में है, बराबर है।
आठ हजार।
पर मुझे अभी इसको ऑर्डर नहीं देना है आठ हजार वाले को, मुझे देना है जो पच्चीस हजार में बेच रहा है उनको।
हम्म। ओके।
अभी सब लोग आठ हजार में, तो मैं यही वाला को इनको भी ऑर्डर दे सकता हूँ, या पंद्रह हजार वाले को भी ऑर्डर दे सकता हूँ, जो सबसे हाईएस्ट रेट है, मतलब हाई टू लो कर देता हूँ।
ओके। हाँ।
हाई टू लो में हाईएस्ट रेट कितना है, पंद्रह हजार।
पंद्रह।
तो मैं आठ हजार वाला को छोड़ के डायरेक्ट पंद्रह हजार वाले को भी ऑर्डर दे सकता हूँ।
वो अपने आप डिपेंड रहता है।
ये बायर के ऊपर है, बायर जिसको चाहिए उसको दे सकता है।
ओके।
ये सिर्फ डायरेक्ट परचेज में होगा, मतलब पच्चीस हजार के नीचे वाले में।
नीचे वाले का।
एल वन में ये पॉसिबल नहीं है मैडम,
एल वन में नहीं है।
ये पॉसिबल नहीं है,
ओके
पर डायरेक्ट परचेज में ये पॉसिबल है। बायर अपने अकॉर्डिंगली अपने चीजें चूज कर सकता है।
ओके
क्लियर है?
okay, thank you.
Okay, और किसी को कोई डाउट्स?
Yes sir.
Paras sir
Sir ये तो मेन चीज था। अगर कोई चीज फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट में से किसी को कोई लेटर हेड चाहिए या फिर बुकलेट चाहिए तो वो कैसे शो होगा इसमें? कि हम तो सेलर है तो हम वो कैसे इसमें रखेंगे? हेलो।
क्या बोले सर?
सर ये तो अभी बेंचेस है, अभी हम तो को सेलर है तो कुछ गवर्नमेंट को कुछ वो लीफलेट चाहिए या लेटर हेड चाहिए, कोई भी कुछ भी चीज, वो कैसे?
हाँ, हमने एग्जाम्पल के तौर पे बेंचेस लिया। आप मास्क बेचते हो, मास्क बेचो, एलईडी लाइट बेचते हो, डस्टबिन बेचते हो, कंप्यूटर बेचो, लैपटॉप बेचो, या कोई भी चीज बेचो, तरीका सेम रहेगा।
तो हमको पहले से ऐड करना पड़ेगा ये।
सिर्फ पहले से आपको ये लिस्टिंग करना पड़ेगा, आपका लिस्टिंग होगा तो दिखेगा और उसके हिसाब से आपको ऑर्डर मिल सकता है।
ओके, समझ।
ये लिस्टिंग करना तो नहीं आता है।
सर प्लीज, जो लोग म्यूट हैं, पहले जिन लोगों ने हैंड रेज किया है उनका क्वेरी पहला। Ayush sir, Ayush sir, Ayush sir, ठीक है। मिश्रा सर,
सर।
हाँ
सर मैं जैसे ये जानना चाह रहा था, जैसे अभी आपने जैसे बेंचेस सर्च किए, अभी अभी जैसे मैं अभी वो सर्च कर रहा था अभी बिफोर अ क्लास कि जो एलिवेटर होती है, जो मतलब जो तालाब में जो जलकुंभियाँ होती हैं उसको साफ करने वाली जो मशीन होती है, उसकी कैटेगरीज पे हम फाइंड कर रहे थे, उस टाइप में मिली नहीं, और उसी टाइप से मैं अपना जी सर।
हाँ, हाँ हाँ, वो मार्केट में नहीं होगा। पॉसिबल है कि हर एक चीज तो मार्केट में अवेलेबल नहीं है।
जी।
अभी अमेजन से मुझे कार खरीदना है तो मैं खरीद सकता हूँ, है? अमेजन पे मुझे चाहिए और अमेजन से मुझे कार खरीदना है, मुझे अमेजन डॉट कॉम, मुझे मर्सिडीज वैन खरीदना है अमेजन में जाके,
जी जी सर।
खरीद पाऊँगा क्या?
नहीं सर।
क्यों नहीं खरीद पाऊँगा?
क्योंकि वो अवेलेबल
क्योंकि यहाँ पे वो प्रोडक्ट का कैटेगरी अवेलेबल नहीं है, कोई बेच नहीं रहा है, उसकी कैटेगरी अवेलेबल नहीं। आप अमेजन पे बोलोगे कि मुझे यहाँ पे कार बेचना है, तो क्या बेच सकते हो आप?
नहीं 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 सर।
नहीं बेच सकते, क्योंकि वो अभी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, वो कैटेगरी अवेलेबल होना चाहिए। सेम GEM है, GEM पे जो चीज अवेलेबल है आप वही चीज बेच सकते हो, जो अवेलेबल नहीं है वो आप यहाँ पे लिस्टिंग नहीं कर सकते। उसके लिए एक ऑप्शन अवेलेबल जरूर है बायर के पास, कि बायर को यदि कोई चीज खरीदना है तो वहाँ से वो खरीद सकता है, डायरेक्ट परचेज के थ्रू से नहीं, टेंडर बना के।
ठीक।
मोहन सर।
सर मैं ये कहना चाह रहा था कि जैसे मतलब एक रुपए से लेके पच्चीस रुपए के बीच में हम जो डायरेक्ट परचेज करना चाह रहे हैं तो उसके लिए हमें प्रोडक्ट पहले ऐड करना पड़ेगा पब्लिश करना पड़ेगा।
हाँ। हाँ। पहले लिस्टिंग होता है और फिर जब आपका प्रोडक्ट दिखेगा तो आपको ऑर्डर मिल सकता है।
तो वो पब्लिश करने का सर तरीका कैसे क्या होगा मतलब ये?
सर आप लोग फिर से वहीं पर आ जाते हो। हमने क्या क्लास में हमने आपको क्या बोला अभी तक? सिर्फ हम समझ रहे हैं GEM के बारे में, हम यहाँ पे कोई क्लास बता नहीं रहे।
अच्छा ठीक है सर अब अब क्वेश्चन।
अरुण सर, अरुण सर, हाँ बोलिए ना सर। ठीक है, चलो तो हम लोग आगे चलते हैं। तो ये हम लोगों ने समझा GEM के बारे में, थोड़ा सा समझा कि यहाँ पे क्या-क्या चीजें हैं और किस तरीके से यहाँ पे कर सकते हैं। आगे समझते हैं, यही इसके आगे चलते हैं। यहाँ पे स्टैक होल्डर कौन है, मतलब कौन-कौन मिला के GEM को चला रहा है। तो इंटरनल स्टैक होल्डर है जो GEM पे काम कर रही है। ऐसे तीन अलग-अलग है, GEM एसएसबी, एमएसपी और पीएमयू। ये तीन लोग हैं जो GEM को इंटरनल रूप से मैनेज कर रही है, जैसे कि GEM को बनाना, डेवलपिंग का काम, उसमें रूल्स एंड रेगुलेशन सेट करना और उसके बारे में जो भी डिसीजन लेना है, GEM पे किस तरीके से काम होगा, ये डिपार्टमेंट उनको संभाल रही है या ये कंपनियाँ उनको देख रही है। इस पे बायर है जो कुछ खरीद सकता है। तो बायर कौन कौन है? Central government, central PSU, state government, state PSU और कोई बॉडीज, जैसे कि कोई ट्रस्ट, कोई संस्था जो गवर्नमेंट चलाती है। जैसे बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस या कॉलेजेस है, स्कूल्स है जो सेमी गवर्नमेंट है, मतलब गवर्नमेंट अंडरटेकिंग है, ऐसे चीजें भी बायर आएगी जो बायर गवर्नमेंट जिनको फंडिंग करती है। सेलर होगा कौन कौन, कौन कौन यहाँ GEM पे बेच सकता है? ओईएम जो मैन्युफैक्चरर है। यदि हम कोई प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, दैट मीन्स हम उनके मैन्युफैक्चरर है, हम उसको क्या बोलेंगे? ओईएम।
एमएसई जो उद्यम के नाम से भी आप लोग जानते हो, यदि आप उद्यम में रजिस्टर्ड हो तो अब भी आप सेलर हो। स्टार्टअप इंडिया, यदि आपके पास स्टार्टअप इंडिया है तब भी आप सेलर में रजिस्टर्ड हो। ऑथराइज रीसेलर, यदि आप किसी कंपनी का ऑथराइज से रीसेलर हो, मतलब आप उनका डिस्ट्रीब्यूटर हो, जैसे आप लोग बोलते हो, ये डीलर हो, तो भी आप GEM पे रजिस्टर हो सकते हो। या सर्विस प्रोवाइडर, यदि आप कोई सर्विस प्रोवाइड करते हो तो भी आप GEM पे अपने आप को रजिस्टर कर सकते हो एज ए सेलर। ये लोग सेलर है। कुछ एक्सटर्नल गवर्नमेंट सिस्टम है जैसे कि यूआईडीआई, आधार, जीएसटी, पीएफएमएस, एमसीए और पेन। ये छोड़ के भी और भी बहुत सारी कंपनी है एक्सटर्नल गवर्नमेंट सिस्टम में, जैसे कि फूड लाइसेंस, पसारा लाइसेंस, पसारा वाली, ऐसे कंपनी भी यहाँ पे इसको इंटरनल रूप से हेल्प करती है। मतलब सब कुछ वो ऑनलाइन वेरीफाई खुद कर लेती है। आपका जीएसटी नंबर गलत है तो ऑनलाइन वो खुद बता देगा GEM के पोर्टल में कि आपका जीएसटी नंबर गलत है। उद्यम नंबर गलत है तो वो खुद बता देगा कि आपका उद्यम नंबर गलत है। मतलब ये सब डिपार्टमेंट GEM के साथ मिला हुआ है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, ये लोग सब GEM के साथ मिले हुए हैं। कुछ इंस्पेक्शन एजेंसीज है, जैसे कि आप प्रोडक्ट बेचते हो तो उन लोग इंस्पेक्शन कर सकती है, तो कौन करेगी? तो ये सब कंपनियां इंस्पेक्शन एजेंसी में है। पार्टनर्स है कुछ जो लोग फाइनेंस कर रही है, तो कुछ बैंक्स है, रेटिंग एजेंसीज है, अदर कमर्शियल एजेंसीज है जो GEM को मिला के चला रही है। तो इतने सारे लोग मिला के GEM को स्मूथली रन करने में हेल्प कर रहे हैं। इसमें से कोई भी एक नहीं रहा तो शायद GEM बंद हो जाए। सेलर नहीं रहा, कोई बेचने वाला ही नहीं है, तो खरीदे खरीदने वाला रह के क्या करेगा? डेवलपमेंट बंद हो जाए GEM में तो एरर आएगा, उसका सॉल्यूशन कौन देगा? GEM बंद पड़ जाएगा। तो सबकी जरूरत अपने को GEM पे, सब लोग मिलके GEM को स्मूथली हम लोग रन करने में हेल्प कर रहे हैं। तो ये ऑल ओवर इंडिया है। यहाँ पे आपको थोड़े से लोगों के थ्रू से समझाया गया है कि ये लोग वेबसाइट मिला के, ये लोग सब मिलके GEM को रन कर रहे हैं। अभी हम लोग यदि बात करें GEM पे थोड़ा स्टैटिक्स के रूप में, मतलब GEM पे कितने लोग हैं, तो ये डेटा हमने लिया है थर्टी सितंबर 2022 का। तब टोटल बायर जो GEM पे रजिस्टर्ड हुए थे 62,880 बायर्स GEM पे ऑलरेडी रजिस्टर हो चुके हैं। कब तक? 30 सितंबर। शायद आज डेटा और 74 सॉरी 65,000 भी क्रॉस कर गया होगा। सेलर और सर्विस प्रोवाइडर कितने हैं? तो 51 लाख 63,000 लोग सेलर रजिस्टर्ड हैं या सर्विस प्रोवाइडर। इतने लोग GEM पे एज ए सेलर रजिस्टर्ड हो चुके हैं।
टोटल GEM पे प्रोडक्ट कितने हैं? तो fifty four lakh thirty two thousand five hundred product अभी तक GEM पे ऑलरेडी प्रोडक्ट लिस्टिंग हो चुके हैं। अभी तक टोटल ऑर्डर्स कितना हुआ है? तो टोटल एक करोड़ सिक्स सोलह लाख एक हजार सेवन फोर्टी नाइन ऑर्डर्स अभी तक GEM पे स्मूथली प्लेस हो चुका है। जिनकी टोटल वैल्यू कितनी है? तो टोटल वैल्यू ये सीआर में है तीन लाख साठ हजार नाइन्टी फाइव सीआर, इतना टोटल इनका टर्नओवर GEM पे हो चुका है। और ये डेटा 30 सितंबर का है, अप टू टिप्स 30 सितंबर 2022 तक का। ठीक है, तो ये GEM के बारे में थोड़ा, ये डे बाय डे बढ़ता हुआ जा रहा है। और यदि फिगर की बात करेंगे तो ये फिगर हर साल डबल हो जा रहा है, मतलब इतने ज्यादा लोग आ रहे हैं और इतने ज्यादा GEM चल रहा है। कुछ एडवांटेज है बायर के लिए, जैसे कि हम लोगों ने बताया, जो एक ही जगह पे हो जाता है end to end from registration to payment, एक ही जगह पे रजिस्ट्रेशन से लेके पेमेंट तक का प्रोसीजर सब कुछ GEM पे एक ही जगह पे अवेलेबल है। ट्रांसपेरेंसी है, इजी बाइंग का ऑप्शन बहुत इजी कर दिया गया है, सर्च का ऑप्शन है, कंपेयर कर सकते हो। ये सब हम लोग थोड़े पॉइंट्स अभी हम लोगों ने डिस्कशन भी किया। बंच प्रोडक्ट खरीद सकते हो, और एक है प्राइस ट्रेंड, जिसके बारे में हम लोग आगे डिस्कशन करेंगे। ये प्राइस ट्रेंड्स क्या होता है? प्राइस ट्रेंड्स मतलब हम लोग कोई भी प्रोडक्ट का प्राइस ट्रेंड्स देख सकते हैं, मतलब कब ये प्रोडक्ट किस रेट में गया, ये दोनों के लिए बायर भी देख सकता है और सेलर भी देख सकता है। जैसे मुझे इस प्रोडक्ट का प्राइस ट्रेंड्स देखना है तो इस प्रोडक्ट को ओपन करेंगे और इसका हम लोग प्राइस ट्रेंड्स देख सकते हैं, मतलब कब ये ऑर्डर किस रेट में प्लेस हुआ। यहाँ पे ट्रेंड्स का ऑप्शन है। अभी जो हम लोग प्रोडक्ट देख रहे हैं वो टू टाइम्स ऑर्डर्स हुए हैं। टोटल बेंचेस अभी तक 570 बार बेचे गए हैं, मतलब खरीदा है बायर ने। उसमें से जो प्रोडक्ट देख रहे हैं उनको ऑर्डर दो बार मिला है। ऑर्डर वैल्यू कितना है उसका? 0.35% गार्डन बेंच के अकॉर्डिंगली तीन लाख पांच हजार रुपया का ये जो बेंच है ये तीन लाख पांच हजार का परचेज हुआ है अभी तक। और टोटल गार्डन बेंचेस कितने परचेज हुए हैं? तो ये टोटल 86 लाख, ना कितना, 8 लाख ज्यादा है, जो भी है फिगर वो देख लो उसके हिसाब से। Total number of benches, total garden benches कितनी बार परचेज हुआ है? 21 टाइम्स परचेज हुआ है। ये ग्राफ्स नहीं दिख रहा है, ग्राफ दिखता तो आपको और क्लियर होता कि किस यही बेंच किस रेट में गया।
जो दो ऑर्डर मिले हैं वो क्या रेट में गया है। एक ऑर्डर मिला है चौदह हजार पांच सौ रुपया में, ये अभी रेट कितना है इसका आठ हजार। यही बेंच किसी ने ऑर्डर लिया है सेम बेंच चौदह हजार पांच सौ में, क्वांटिटी कितना था बीस, और वो पार्टी था जम्मू कश्मीर का। राजस्थान में एक ऑर्डर हुआ है पंद्रह हजार में, यही बेंच जो आठ हजार में दिख रहा है, यही बेंच उसने पंद्रह हजार में ऑर्डर लेके गया है। वो कब लिया था? सत्ताईस दो दो हजार बाईस को, और इसने सत्ताईस तीन दो हजार बाईस को। तो आपको ये प्राइस ट्रेंड्स वगैरह सब कुछ डिटेल्स पता चलता है, ये बायर को भी पता चलता है और सेलर को भी पता चलता है। तो ये सब चीजें यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे तरीके से डिजाइन किया गया है और आपको देखने में हेल्प किया है। मतलब आप यदि फर्स्ट टाइम आ रहे हो GEM पे तो आप कौन सा प्रोडक्ट बेचो कि आपको ऑर्डर मिलने के चांसेस ज्यादा है, और आप ये देख के भी पता कर सकते हो ये बेंच अभी किस रेट में जा रहा है, लोग किस रेट में बायर खरीद रहे हैं, ये भी आपको आइडिया के तौर पे देख सकते हो। क्लियर है? कोई डाउट्स है? चलिए तो फिर नेक्स्ट चलते हैं। ये एडवांटेज है सेलर के लिए कि direct access to all government department, जैसे कि मैंने बोला वन स्टॉप शॉप्स है बिड के लिए, रिवर्स ऑक्शन के लिए, प्रोडक्ट्स के लिए और सर्विसेज के लिए। डायनेमिक प्राइसिंग, प्राइस हमेशा ऊपर और नीचे हो सकता है, जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया एक प्रोडक्ट, वही प्रोडक्ट अभी आठ हजार में कोई बेच रहा है, पर उसका ऑर्डर किसी को चौदह हजार में भी मिला है, किसी को पंद्रह हजार में भी मिला है। अभी मुझे यदि कोई ऑर्डर है तो आठ हजार में भी मुझे मिल सकता है, नौ दस हजार में भी मिल सकता है। तो प्राइसिंग अप एंड डाउन है। वेंडर की रेटिंग सिस्टम है, यदि आप वेंडर की रेटिंग देखेंगे तो रेटिंग पता चलता है कौन सा वेंडर को रेटिंग कैसा है। तो जो अभी ये बेच रहा है इनका रेटिंग आप देखना चाहो तो रेटिंग देख सकते हो। तो अभी ये जो बेच रहा है इसकी रेटिंग कितनी है, 3.73। ये बेंच जो बेच रहा है बेस्ट प्राइस में उनकी रेटिंग कितनी है, 4.65। तो ये एक रेटिंग फैसिलिटी वगैरह GEM पे अवेलेबल है। New product suggestion facility available for seller, कोई नया प्रोडक्ट आया तो आपको सजेशन के तौर पे वो बताएगा, है ना। सेलर फ्रेंडली एक डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड के बारे में आगे डिस्कशन करेंगे। डैशबोर्ड में आपको सब कुछ पता चल जाता है। कुछ न्यूज एंड इवेंट्स आया तो आपको पता चल जाएगा, कुछ GEM पे अपडेट्स वगैरह आए तो आपको पता चल जाएगा। ये सब लॉगिन होने के बाद पता चलता है, नहीं तो मैं लॉगिन करके दिखाता हूँ। देखो।
ये मैंने लॉग इन हो गया। तो डैशबोर्ड देखेंगे तो मुझे डैशबोर्ड में एक ही झलके में सब कुछ पता चल जाता है। कुछ नोटिफिकेशन आया तो यहाँ पे नोटिफिकेशन आ जाता है कि नाइन जनवरी से कुछ अपडेट्स हो गए तो मुझे वो चीजें पता चल जाता है, है ना। एमएसएमईज के लिए कुछ अपडेट्स आए हैं तो वो पता चल जा रहा है। तो यहाँ पे कुछ नोटिफिकेशन जो भी आए, लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में कुछ अनाउंसमेंट है तो यहाँ पे पता चल जा रहा है, है ना। और जो लेटेस्ट दस बीड है वो भी आप मुझे यहाँ पे दिखा दिया जाता है कि दस बीड जो भी लेटेस्ट है वो दिखता है। साथ में समरी है कि मुझे अभी तक मेरी रेटिंग कितनी है, तो मेरी रेटिंग अभी तक 4.16 है। कैसे रेटिंग है तो उसके बता रहा है, जो डिलीवरी की रेटिंग कितनी है, क्वालिटी की रेटिंग कितनी है, टोटल मुझे ऑर्डर्स कितने मिले, तो टोटल मुझे अभी तक 283 ऑर्डर्स मिल गए, उसमें से 165 फोर का पेंडिंग है डिलीवरी। प्रोडक्ट एंड सर्विसेज में 466 प्रोडक्ट लिस्टिंग है, उसमें से 425 लिस्टिंग है। मैंने 466 लिस्टिंग करने के लिए गया था, उसमें से 425 मेरा लिस्टिंग है और 11 अप्रूवल के लिए पेंडिंग पड़ा है। मैंने टोटल सात टेंडर भरे थे, उसमें से तीन टेंडर मिला है और चार टेंडर मुझे नहीं मिला है। मेरे अगेंस्ट में जो कंप्लेन हुए वो 38 बार कंप्लेन हुआ है। कोई कंप्लेन अभी ओपन है क्या? तो कोई कंप्लेन ओपन नहीं है, इसको हम लोग इंसिडेंट बोलते हैं। यदि हम लोग वैल्यू वाइज देखेंगे तो ऑर्डर्स एंड पेमेंट में है। टोटल मुझे ऑर्डर्स जो मिले अभी तक 5.1 सीआर के अभी तक मुझे ऑर्डर्स मिल गए हैं। जो ऑर्डर था टोटल वॉल्यूम 273 था, तो ये आपको मुझे आपको दिख जाता है। उसमें से ये बताता है डिलीवरी इन प्रोग्रेस कितने में है, ये सब चीजें। लास्ट ट्वेल्व मंथ का मेरा ऑर्डर देखेंगे तो आपको यहाँ पे ग्राफ के थ्रू से भी बताता है। जैसे फरवरी मंथ में 17.48 लाख का ऑर्डर था, मार्च में देखेंगे तो 34 लाख का है, मई में सबसे ज्यादा ऑर्डर्स ऊपर गया, अप्रोक्सीमेटली वन सीआर को टच कर रहे थे, जून में घट गया एकदम डायरेक्ट, जुलाई में। तो ये आपको हमारे ग्राफ्स बताते हैं जो मुझे कौन मंथ्स में कितने ऑर्डर्स मिल रहे हैं। स्टेट वाइज यदि देखेंगे तो स्टेट के अकॉर्डिंगली जो स्टेट गवर्नमेंट है उसके ग्राफ्स मुझे सबसे ज्यादा है, 97% मुझे स्टेट गवर्नमेंट ने ऑर्डर दिया है और पीएसयू ने मुझे सिर्फ 6% ऑर्डर पीएसयू कंपनी ने दिया। डायरेक्ट ऑर्डर से मुझे 98.9% सिर्फ डायरेक्ट ऑर्डर से मिला है और बीड से मुझे सिर्फ ऑर्डर वैल्यू का 1.1% सिर्फ टेंडर के थ्रू से मुझे ऑर्डर मिला है। ये भी लास्ट 12 मंथ का ही ग्राफ है, जो आपको ग्राफ दिख रहे हैं ये लास्ट 12 मंथ का ग्राफ है सिर्फ। पेमेंट मुझे कितने मिल गए हैं, कितने का पेंडिंग है, ये मुझे यहाँ पे बता देता है। जैसे यहाँ क्लिक करता हूँ ये भी मुझे बता देता है किसका पेमेंट हो चुका है।
बीड या आर कितने बीड्स मुझे मिले उसके बारे में थोड़ा डिटेल्स बता देता है। कैटेगरी, जो जो कैटेगरीज है उसके बारे में बता देता है। जो प्रोडक्ट एंड सर्विसेज लिस्टिंग है उसके बारे में यहाँ पे डिटेल्स में मुझे बता देता है कितने पब्लिश्ड है। जो मुझे यहाँ पे समरी में दिख रहे थे उसका डिटेल्स यहाँ पे। इंसिडेंट का भी समरी दिख रहा था मुझे यहाँ पे 38 इंसिडेंट है। अब इसके बारे में जानना है जो 38 इंसिडेंट क्या था, तो मैं इंसिडेंट पे क्लिक करूंगा तो ये 38 इंसिडेंट के बारे में मुझे प्रॉपर बता देगा। यहाँ 39 है, एक पेंडिंग भी पड़ा है बोल रहा है, तो किसी ने और कंप्लेन कर दिया है। देखो अभी किसने अनरीजनेबल ऑफर प्राइस चौबीस बारह को किसी ने कंप्लेन किया मेरे पर हाइमस का, ठीक है। तो ये हमें यहाँ से बता देता है जो मेरे अगेंस्ट में कितने कंप्लेन्ट्स वगैरह हुए हैं। ये GEM का पूरा डेटा देखा रहा है, ये अभी मेरा डेटा नहीं, ये पूरे GEM का डेटा है। अभी तक transaction value product in GeM कितने का ट्रांजेक्शन हुआ है, सर्विसेज में कितना ट्रांजेक्शन हुआ है, तो ये GEM का आपको बताता है। हर स्टेट वाइज देखेंगे या टॉप टेन कैटेगरी जो सबसे ज्यादा GEM पे अभी चल रहा है वॉल्यूम वाइज, तो वो प्रिंटिंग का ये जो कैटेगरी है इसकी सबसे ज्यादा चल रही है। यही बात हम जो वैल्यू वाइज देखेंगे तो सबसे ज्यादा डिमांड है पैसेंजर मोटर व्हीकल का, इसका डिमांड सबसे ज्यादा है, और उसके बाद है कंप्यूटर्स का। ये वैल्यू वाइज सबसे ज्यादा टॉप में रन कर रहा है। स्टेट वाइज यदि आप देखेंगे लोकेशन वाइज प्रोडक्ट का, तो सबसे टॉप पे यूपी है, उसके बाद गुजरात है, उसके बाद एमपी है। सर्विस में देखेंगे तो सर्विस में भी यूपी सबसे टॉप पे है। तो आपको इस तरीके से आपको GEM का ये डेटा शो कर देता है। रिपोर्ट्स वगैरह है, यदि आपको कोई रिपोर्ट चाहिए तो आप उसके रिपोर्ट्स इंपोर्ट भी मतलब एक्सपोर्ट भी कर सकते हो कि मुझे ऑर्डर्स डिटेल्स का एक्सपोर्ट करना है, किसका करना है, डायरेक्ट का, ड्यूरेशन, तो मुझे लास्ट दो महीने का टू मंथ का रिपोर्ट दे दो जो मुझे डायरेक्ट परचेज से कितने ऑर्डर्स मिले हैं, डाउनलोड करो तो मुझे डार्क टू मंथ्स का पूरे ऑर्डर्स का एक्सेल शीट में वो एक्सपोर्ट करके दे देगा। जो कौन से डिपार्टमेंट से उसका ऑर्डर नंबर कितना था, कितने अमाउंट का ऑर्डर मिला, ये सब कुछ मुझे टोटल ये बता देगा। टोटल थर्टी सिक्स ऑर्डर्स मिले मुझे लास्ट टू मंथ्स में और सब गुड्स में है। तो इस तरीके से आपको एक डैशबोर्ड देता है। यही चीज आपको यहाँ पे बताने की ये कोशिश कर रहा है। मोहन सर, मोहन सर,
GEM में जैसे जो हम ऑर्डर लगाते हैं
हाँ
तो बेसिकली जीएसटी होना चाहिए, ठीक है, और कौन-कौन से रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता पड़ती है?
हाँ, वो आप लोग सब सर आगे बताएंगे। अभी तक हम सिर्फ GEM को समझा ही रहे ना। जब रजिस्ट्रेशन में जाएंगे तो रजिस्ट्रेशन के बारे में फिर डिटेल्स में बात करेंगे, क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे।
और ये कंप्लेंट का जो आपने बताया है इंसिडेंट वाला, तो इससे कोई प्रॉब्लम होती है?
हाँ हाँ, आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है यदि आपने उसको रिप्लाई नहीं किया तो।
अच्छा तो ये देखना बहुत जरूरी है टाइम टाइम टू टाइम।
देखना बहुत जरूरी है।
अच्छा अच्छा। ये ब्लॉक GEM अथॉरिटी करती है।
GEM GEM अथॉरिटी करती है बराबर।
इन्सेंट आले ते आपल्याला कुठून माहिती पडतात? म्हणजे आपल्याला मेल.
पवार सर प्लीज ते हैंड रेज करा तुम्ही।
चलिए ठीक है।
बोलिए सर, और कुछ डाउट्स है?
नो डाउट्स, आगे बढ़िए सर।
वानी सर, वानी, पारस सर।
सर ये तो अभी डीप में आएगा ना, अभी तो ओवरव्यू ही है ना ये।
हाँ अभी तो खाली ओवरव्यू है, हम सिर्फ आपको GEM को समझा रहे हैं क्या है ये समझोगे तो आगे का जो चीजें है वो स्मूथली जाएगा। पहले आपको GEM समझेंगे नहीं, डायरेक्ट क्लास चालू करेंगे तो आपको समझने में दिक्कत जाएगा करना क्या है। इसलिए सिर्फ GEM के रूल्स, GEM के कंडीशन, GEM पे काम होता कैसा है, GEM के बारे में थोड़ा सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूं मैं आपको।
Okay okay.
Bipin sir.
Hello.
हाँ,
जी सर, मैं ये पूछ रहा था जैसे कि ये कंप्लेन जो हो जाती है इसका सॉल्यूशन कैसे?
आपको उनको एक्सीडेंट का आपको रिप्लाई देना पड़ता है, आपको रिप्लाई देने का ऑप्शन है। जैसे मेरे पास इंसिडेंट हुआ है तो अभी कोई ओपन है,
एक्चुअली मेरी आईडी है GEM पे, वो ब्लॉक हो रखी है, सो कंप्लेन का।
हाँ ब्लॉक, आप कंप्लेन का यहाँ से रीजनेबल का आपको ऑफर का यहाँ पे रिप्लाई देना पड़ेगा इंसिडेंट में जाके। जो आप इसका आपने जो दिया है उसने जिसने कंप्लेन किया है किस लिए दिया, अनरीजनेबल ऑफर प्राइस, तो ये ऑफर आपको उसके लिए रिप्लाई करो, रिस्पॉन्स जो ये ऑफर प्राइस सही है उसके लिए प्रूफ के तौर पे अटैच करो जी ऑफर प्राइस मेरा सही है, इससे कम रेट में हम यदि यहाँ परचेज इनवॉइस अपलोड कर देंगे जो मेरे पास इससे कम रेट में खरीदा हुआ प्रोडक्ट है, इसलिए हम ये ऑफर प्राइस में दे पा रहे हैं।
जी। ठीक है sir, thank you.
Firdaus sir, Firdaus Wani,
hello.
Firdaus sir, हाँ
सुन रहे हैं सर?
हाँ बोलिए।
सर जो आपने बताया पेमेंट कितना पेंडिंग है वो कहाँ से पता चल सकता है सर?
क्या कहाँ पे?
मतलब कितना पेमेंट है हमारा पेंडिंग है सर? जो आप
वो तो आपको यहाँ पे GEM पे उसका प्रॉपर स्टेटस नहीं दिखता सर, वो तो आपको अकाउंट में कितना आया वो लिख के देना है। बहुत सारे यहाँ पे ऐसा होता है कि पेमेंट अपडेट नहीं हुआ है पर आपको पेमेंट मिल जा, मिल जाता है।
उसमें
फिर भी डिटेल देखना है तो ऑर्डर्स में जाके देख सकते हो।
उसमें सर बहुत सारे जी सर उसमें वो स्टेप्स दिखा रहे हैं मतलब तीन चार स्टेप्स दिखा रहे हैं।
ऑर्डर्स में, हाँ
हाँ order placed accepted dispatched order received कुछ का मुझे पेमेंट हुआ है सर मगर
हाँ तो orders में आपको देखो जाता है बराबर ऑर्डर, हाँ पेमेंट हुआ है पर यहाँ पे अपडेट नहीं किया है तो GEM पे हाँ पेड में नहीं दिखाएगा, पर आपका हो सकता है कि आपको उसका पेमेंट हो चुका हो, बायर ने अपडेट नहीं किया तो इसलिए नहीं दिखाता।
पे, पेड नहीं दिखा रहा है सर। हाँ हाँ सर। अभी अगर मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ सर।
हाँ
मुझे पता नहीं चलता मेरा कितना पेमेंट हुआ है सर।
वो तो आपको आपका अकाउंट से ही पता करना पड़ेगा।
अच्छा वहीं से डिपार्टमेंट से sir. Okay okay thank you sir.
Jagtap sir.
हा सर.
हाँ बोला सर।
हा माझे ते आता एक ऑर्डर मला मिळालेली आहे.
हम्म।
परंतु जेमचं आपलं जीएसटी नंबरच्यासाठी मी ऍप्लिकेशन केलेलं आहे. तर त्यांनी क्युरीज काढलेले आहेत.
हम्म।
त्याला एक पंधरा तीन आठवडे एक महिना धरून चालत तो तेवढा टाइम लागू शकतो. तर मग त्याच्यापूर्वी मला जेमवरती काही ट्रेडिंग करता येऊ शकेल?
सर ये बायर के ऊपर डिपेंड करता है। बायर यदि विदाउट जीएसटी आपसे काम ले रहा है और काम दे सक दे रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप कर सकते हो। As a rule without GST आप स्टेट टू स्टेट काम कर सकते हो, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में नहीं भेज सकते हो, पर इंटरनल स्टेट काम कर सकते हो। और साल में तीस लाख से ज्यादा ऑर्डर नहीं होना चाहिए, ये एज ए रूल है। पर बहुत सारे बायर इस चीज को नहीं मानते कि मुझे विदाउट जीएसटी नहीं चलेगा, तो बहुत सारी चीजें मुझे बायर के अकॉर्डिंगली चलना पड़ता है, तो ऐसे अकॉर्डिंगली में मुझे बायर का ही साथ देना पड़ेगा। नहीं दोगे तो आपको एक बार ऑर्डर देके दूसरी बार से नहीं देगा।
ओके तो जीएसटी नंबर भरने का ज़िम्मेदारी बायर का रहेगा क्या हमारी रहेगा जीएसटी?
आपका रहेगा ना, आपको आपको आप यहाँ पे बायर के ऊपर क्यों जा रहे हो सर? मान लो आपने कोई चीज किसी को बेचा, अभी आपका क्या है प्रोडक्ट बताओ।
हाँ। हाँ। पेपर्स का प्रोडक्ट है मेरा।
पेपर्स है, एक कॉपियर पेपर मान लो, तो कॉपियर पेपर आप प्राइवेट किसी को बेचते हो
हाँ। हाँ कॉपियर पेपर। हाँ यस।
तो वो आपका कौन है, बायर ही है ना।
हाँ बरोबर।
तो वो आपको जब पेमेंट करता है तो वो इन, उसका जीएसटी भरने का काम किसका है, आपका है या उसका है?
नहीं नहीं हमारा ही है।
हमारा है, तो यहाँ पर भी आपका ही रहेगा।
नहीं नहीं वो अ, लेकिन बायर एंड यूजर से हम जीएसटी कलेक्ट करते हैं ना चार्ज करते हैं उसको।
हाँ तो आप यहाँ पर भी चार्ज करोगे ना,
हाँ चार्ज करता हूँ।
यहाँ पे जो आप प्रोडक्ट बेच रहे हो ये इंक्लूडिंग ऑफ जीएसटी ही है,
ओके।
इसके ऊपर आपको पैसा नहीं मिलेगा। आप जो भी यहाँ पे रेट कोट कर रहे हो इंक्लूडिंग ऑफ जीएसटी ही कोट कर रहे हो,
ओके तो बाहर से बाहर से जीएसटी लेना ही है लेकिन वो जीएसटी का पैसा लेके कौन से अकाउंट में जीएसटी अकाउंट ही नहीं मेरा तो कहाँ पे भरने का क्या होलसेलर से?
वो आप सीए से डिस्कशन करो फिर उसके रिगार्डिंग कि मुझे ये जीएसटी कैसे घुमाना है, कैसे करना है, वो आपको फिर वो सीए बता पाएगा।
हाँ बाद में। ठीक है।
हम सिर्फ यहाँ पे GEM के बारे में बता सकते हैं, आपका पैसे का जीएसटी का हिसाब किताब हम यहाँ पे बिल्कुल भी कुछ नहीं बताएंगे।
ओके। हाँ ठीक है मेरा पॉइंट क्लियर हो गया कि आप आपने बताया कि वो जीएसटी बिना जीएसटी से इन इंटर स्टेट में काम कर सकते हैं।
हाँ। यस, हाँ, इंटर स्टेट में काम कर सकते हो, यस।
हाँ ओके। और दूसरा एक मेरा क्वेश्चन था सर कि अपना GEM का जो पोर्टल है वो कौन कौन सी चीज में हमें ब्लॉक कर सकता है, क्या केयर लेना चाहिए हमें, कौन कौन सी चीज?
हाँ। हम्म। आप ऑर्डर टाइम पे नहीं दोगे तो ब्लॉक हो सकता है। डिलीवरी ऑर्डर मिलने के बाद आपने ऑर्डर नहीं दिया तो ब्लॉक हो सकता है।
हाँ।
आप किसी का ऑफर प्राइस गलत डालोगे, कोई चीज, अभी एलईडी लाइट हाईमस यहाँ पे एक रुपया में भी मिलता है, तो हाईमस तो एक रुपया में मिल ही नहीं सकता ना, तो ब्लॉक हो सकता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
किसी का एमआरपी ज्यादा है तो ब्लॉक हो सकता है। आपका हाईमस का पिक्चर है और आपने वहां पे प्रिंटर डाल दिया है तो ब्लॉक हो सकता है।
ओके। और अपन जब ये करता है, कैटलॉगिंग करता है, अपने प्रोडक्ट्स अपलोड करते हैं वहां पे, तभी उस टाइम अपन ने ध्यान दिया नहीं उस पर ऑर्डर पे, तो भी ऐसा हो सकता है क्या?
हम्म। हम्म, हम्म। हाँ। नहीं, वो पहले होता था, अभी नहीं होता है सर, अभी ऑटो एक्सेप्ट हो गया है।
अच्छा, ओके।
अभी उसके लिए आपको टेंशन नहीं है। पंद्रह दिन के अंदर ऑर्डर डिलीवरी करना है, डिलीवरी नहीं किया तो ब्लॉक हो सकता है।
अच्छा, लेकिन वो ऑर्डर मिला और उस पर ध्यान नहीं दिया तो
हाँ। कोई प्रॉब्लम, पंद्रह दिन तक, पंद्रह दिन के अंदर देना है, पंद्रह दिन तक नहीं दिया तो ब्लॉक हो सकता है।
ओके ओके, ठीक है।
मिश्रा सर।
यस सर। सर जैसे अगर वो जैसे हमारी आईडी ब्लॉक हो गई तो क्या वो दोबारा से रीओपन नहीं हो सकती?
हाँ होती है ना सर, उसका टाइम रहता है, कब से कब तक ब्लॉक किया लिखा रहता है, उस डेट के बाद ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा।
अच्छा। जी सर। सर जो मैंने अभी आपसे पहले क्वेश्चन पूछा था उसको मैं दोबारा से रिपीट करूंगा।
हाँ। हम्म।
जी, जो जे- मतलब जैसे मैंने बताया ना एग्जांपल के तौर पे, मुझे जैसे मतलब बट वो मुझे सर्विस पीरियड में सर्विस मतलब सेलर से लेना है एज एग्जांपल, तो सर सेलर तो मुझे दे सकता है एज ए मतलब जैसे मेरी मुझे एक महीने के लिए उसको किराए के तौर पे हायर करना है, तो क्या जैसे मैंने आपको बताया एलिवेटर मशीन जो मतलब कूड़ा वगैरह पा- ता- पो- पोखरे वगैरह में।
हम्म। क्या हायर करना है? हाँ। हाँ ठीक है ना, मशीन है कुछ आपको हायर करना है।
जी।
हाँ।
तो उस मतलब उसकी मतलब जैसे आई- मैं सपोज that मैं एज ए बायर हूँ तो मैं उसको कैसे डायरेक्ट परचेजिंग में ले सकता हूँ?
तो कैसे लेंगे वो तो हम लोग अभी बताया नहीं ना बायर में। जब बायर में जाऊंगा, बायर का पार्ट पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा।
जी। जी।
विपिन सर।
हेलो।
हाँ बोलिए।
हाँ जी सर, मैं ये बोल रहा जैसे कि ऑटोमेटिकली जो आईडी ब्लॉक हो गई है वो अब अनब्लॉक होने का जो डी- वो है डेट है, उससे पहले हम अगर रीजन डाल देते हैं तो हमारी पहले भी अनब्लॉक हो जाएगी या उसी टाइम पे होगी?
हम्म। हो सकती है ना, हाँ GEM को मेल डालना पड़ेगा, GEM को लगा कि रीजन बराबर है हमारा, ये गलत हुआ है, तो फिर आपका हो सकता है कि पहले भी अनब्लॉक हो जाए, पर चांस बहुत कम है।
सर जैसे कि हमने कोई प्रोडक्ट डाला और जैसे कि मतलब ज़्यादा डिस्टेंस पे अगर ऑर्डर आ गया और हम नहीं दे पाए तो उसका सॉल्यूशन कैसे होगा?
कुछ नहीं होगा, आपने गलत किया है तो गलती की पनिशमेंट तो मिलनी ही चाहिए। आप डालते वक्त ही सोच समझ के डालो ना फिर।
नहीं एक्चुअली डाल डालते वक्त क्या था कि नॉलेज नहीं थी तो ज़्यादा वो हो गया डिस्टेंस पे।
हाँ तो फिर इसकी तो कोई सॉल्यूशन नहीं है, आपने गलती की है तो सजा तो मिलनी चाहिए।
फिर वो ठीक हो जाएगा अब करंट में?
हाँ जब उसका डेट खत्म होगा तो आपको ठीक हो जाएगा।
अच्छा अच्छा ठीक है sir thank you.
उसमें डेट लिखा Sajid sir.
Hello sir. Sir जैसे आपने बताया कि इसमें ऑर्डर ऑटोमेटिकली फिफ्टीन डेज के अंदर ऑटोमेटिकली ऑर्डर एक्सेप्टेड हो जाता है सर।
हाँ बोलिए। नहीं नहीं, ऑर्डर सिर्फ एक्सेप्ट हो जाता है, ये चार से छह घंटा मैक्सिमम वन डे टाइम लगता है एक्सेप्ट होने को।
तो ये सर ऑटोमेटिकली हो जाता है सर ये?
डिस्पैच मुझे करना ऑटोमेटिकली अभी हो जाता है।
तो अगर सर हमें एक्सेप्ट ही ना करना हो ऑर्डर तो फिर क्या करें सर उसमें?
नहीं नहीं नहीं, अभी वो ऑप्शंस खत्म हो गया, ऑटो एक्सेप्ट है। कर आपने ऑर्डर डाला है, आपको मिला तो एक्सेप्ट होगा ही होगा, और आपको प्रोडक्ट देना ही है। आप प्रोडक्ट वही डालो जो दे सकते, जो नहीं दे सकते वो प्रोडक्ट आप कैटलॉग में डालो ही मत।
ओके ओके ओके, ठीक है सर।
सर उस पे ये भी रहता है कि अगर
तो इसमें सर फिफ्टीन डेज का टाइम होता है डिस्पैच करने के लिए फिर?
हाँ, डिस्पैच के लिए पंद्रह दिन का।
ओके, तो इसमें जो ऑर्डर एक्सेप्ट होने में टाइम लगता है सर वो कितना टाइम लगता है? वन डेज?
नहीं नहीं, जनरली मैक्सिमम वन डे है, चार तीन से चार घंटे में भी एक्सेप्ट हो जाता है।
ओके, तो इसको हम रिजेक्ट नहीं कर पाएंगे सर अपने आप?
नहीं, अभी और रिजेक्ट नहीं कर सकते, पहले था, अभी ऑप्शन बंद कर दिया है।
Okay sir.
Nikhil sir.
Sir मुझे ये पूछना था कि जो ऑर्डर अगर एक्सटेंशन चाहिए तो फिर एक्सटेंशन मिलता है क्या ऑर्डर के लिए?
हम्म। हाँ, एक्सटेंशन मिलता है ना, यहाँ पे है, पर बायर के ऊपर है। देखो रेंज अमेंडमेंट कर सकते हैं यहाँ पे, कहाँ पे ऑर्डर्स में जाएंगे और यहाँ व्यू डिटेल्स में जाके अमेंडमेंट कर सकते हैं।
ओके। हाँ।
ये बायर को जाएगा, बायर ने एक्सेप्ट किया तो आपको अमेंडमेंट मिलेगा, नहीं तो नहीं।
मिनिमम डेज आप सिलेक्ट कर सकते हैं या वो उतना ही रहता है, पंद्रह दिन का ही एक्सटेंशन?
मिनिमम डेज उनके बायर डिसाइड करता है ना, सेलर।
ओके, वही डिसाइड।
हाँ, आप पर आप ही आप बताते भी हो, मैं आपको आगे बताऊंगा, कैटलॉग में लिखा रहता है मिनिमम डेज।
ओके, और एक क्वेश्चन था सर, और ये भी था कि अगर अ, अभी नया रूल आया है क्या, डायरेक्ट ऑर्डर एक्सेप्ट हो जाता है?
हम्म। हाँ, हो गया, काफी दिन हो गया, छह महीना हो गया शायद मुझे लगता है।
क्योंकि इसके पहले नहीं नहीं, अभी जो लास्ट ऑर्डर मुझे एक लगा था ना, तो उसके रिलेटेड उन्होंने फीस भी मांगा था वहां पे ना।
हम्म। हाँ, वो अलग हो गया, वो हम लोग आगे डिस्कशन करेंगे ना।
हाँ। ओके ओके ओके, ठीक है चलेगा।
वो फीस का अलग है।
ओके ओके, ठीक है चलेगा।
पारस सर।
हेलो।
हाँ।
सर इसमें जो ये लिखा है वो total order value one lakh eighty seven thousand ये वाला यहाँ पर,
हाँ,
तो ये विथ जीएसटी होगा ये पूरा amount?
with with GST with transportation. Sir आपको मैं, आप लोगों को मैंने एक ही चीज बताया, आप अमेजन से या फ्लिपकार्ट से कोई चीज खरीदते हो तो जीएसटी क्या अलग से देते हो, उसके ऊपर देते हो, या ट्रांसपोर्ट के चार्जेस अलग से उनको पे करते हो?
समझ गया।
करते हो क्या?
नहीं नहीं सर।
नहीं करते ना। तो सेम चीज, एकदम वही चीज इधर याद रखो, अलग से कुछ नहीं है। आपने कोई चीज मंगाया, आपने वहां से घर से एक वॉशिंग मशीन मंगा लिया बीस हजार का, तो बीस हजार छोड़ के जब पेमेंट बीस हजार कर दिया, जब प्रोडक्ट डिलीवरी किया तो जीएसटी उसके ऊपर अठारह टक्का था, तो तीन हजार छह सौ रुपया और आप पेमेंट करोगे उसको?
नहीं सर।
नहीं करते ना। बीस हजार में इंक्लूडिंग जीएसटी है, इंक्लूडिंग ट्रांसपोर्ट है, शायद इंक्लूडिंग इंस्टॉलेशन भी है, तो वो सब आपके हाथ में ही है। ठीक है जगताप सर।
अ, सर मेरा एक क्वेश्चन ऐसा था, मेरा, अ, मैं खुद प्रोपराइटर हूँ एक फर्म का, अभी नया बनाया है, और पुराना एक फर्म था मेरा, उसका काम स्टॉप हो गया है, लेकिन उस टाइम तीन साल पहले मैंने वो फर्म का GEM पे रजिस्टर किया है और उसका काम भी स्टॉप हुआ है, लेकिन GEM का रजिस्टर वैसा ही चालू है, मतलब रजिस्ट्रेशन हुआ है, उस पर कुछ ट्रांजेक्शन भी नहीं हुई है GEM पे, लेकिन अभी नया फर्म बनाया है तो वो फर्म के लिए, अ, कुछ प्रॉब्लम आ सकता है क्या पुराने फर्म से?
हम्म। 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 हाँ। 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 बराबर। हाँ। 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 आ सकता है ना, जीएसटी नंबर उधर यदि डाला है तो इधर जीएसटी नंबर नहीं लेगा, उद्यम नंबर उधर डाला है तो इधर उद्यम नंबर अपडेट नहीं होगा, उधर का ईमेल आईडी इधर ईमेल आईडी अपडेट नहीं होगा, अलग अलग नाम।
नहीं, अलग अलग नाम से फर्म है, एक्टिविटी भी अलग है और फर्म का नाम भी अलग है।
हाँ, पर पैन कार्ड जीएसटी वो सब तो एक ही रहेगा, प्रोप्राइटरशिप कंपनी है तो।
हाँ, ये कही है। हाँ, प्रोप्राइटरशिप कंपनी।
हाँ, तो वो अपडेट लेगा ही नहीं ना।
हाँ,
एक जीएसटी नंबर दो जगह पे अपडेट नहीं कर सकते, एक उद्यम नंबर दो जगह पे अपडेट नहीं कर सकते।
नहीं, जीएसटी
यदि सब कुछ अलग अलग है तो कोई प्रॉब्लम नहीं।
तो जीएसटी का है ना, जीएसटी निकाला ही नहीं था वो फर्म का महीने।
हाँ, फिर कुछ प्रॉब्लम नहीं, उद्यम नहीं डाला था तो कोई प्रॉब्लम नहीं, फिर आपको प्रॉब्लम नहीं देगा, हो जाएगा।
नहीं आएगा ये फर्म के लिए।
नहीं, सिर्फ ईमेल आईडी का आएगा, ईमेल आईडी बदल दो, हो जाएगा।
नहीं, वो चेंज किया हुआ है सभी मिला अलग अलग किया है।
हाँ ठीक। हाँ, अमित सर बोलिए।
ठीक है।
सर ये चीज ये क्वेश्चन था सर कि ये एलडी का कुछ चार्जेज है क्या?
हाँ है, डिपेंड बायर के ऊपर।
बायर के ऊपर डिपेंड करेगा।
हाँ, zero point five percent per week charges है।
Zero point five percent. Okay sir.
Nilesh sir.
Sir मेरा क्वेश्चन ये है कि इसका रिकॉर्डिंग मिलेगा क्या हमको बाद में?
यस सर, डेफिनेटली मिलेगा ना BHAGAT TECHNO के ऐप पे।
Okay, thank you.
और कुछ डाउट्स? चलो तो आगे चलते हैं, क्योंकि यही लग रहा है हमारा आज खत्म होता है कि नहीं। चलो ये देखते हैं आगे का। बायर के ड्यूटीज है कुछ, थोड़ा इसको फास्ट लेता हूं, है ना, आ, क्योंकि ये सब चीजें हम कवर करेंगे। कैसा होता है इसके अंदर से आप लोगों के क्वेरीज थोड़ा आ रहे हैं।
तो कुछ ड्यूटीज़ है, जैसे कि बायर। बायर में टोटल रजिस्ट्रेशन कितना होता है, कितने लोगों का रजिस्ट्रेशन हो सकता है। एक होता है बायर, एक होता है कंसाइनी, एक आइडेंटर, एक प्राइमरी यूजर, एक डीडीओ, एक पेमेंट अथॉरिटी और एक टेक्निकल इवैल्यूएटर। इतने रोल हो सकते हैं। मान लो आपके एक ऑफिस है, एज एग्जांपल समझो, तो आपके ऑफिस में अलग अलग डिपार्टमेंट है ना, स्टोर अलग है, अकाउंट्स अलग है, प्लानिंग अलग है, है ना, ऐसे अलग अलग डिपार्टमेंट है। ऐसे भी बायर के पास अलग अलग लोगों को अलग अलग रोल दिया गया है। स्टोर का काम अकाउंट्स वाला को दे दो तो कर पाएगा क्या वो? नहीं करेगा। स्टोर वाले के लिए अलग से आदमी असाइन है, अकाउंट्स के लिए अलग से असाइन है, प्लानिंग के लिए अलग से असाइन है। ऐसे बहुत सारे एचआर एंड एडमिन के लिए अलग से टीम है। तो ऐसे अलग अलग लोग अलग अलग टीम पे काम कर रहे हैं। तो ऐसे बायर के पास भी अलग अलग अथॉरिटी है, जिसको हम लोग ड्यूटीज बोले या रिस्पॉन्सिबिलिटी बोले। तो बायर को क्या क्या रोल है, रोल हम लोग ज्यादातर यहाँ पे बात क्या करते हैं, रोल्स, क्या क्या रोल्स है। तो बायर है, एक रोल है जिसको हम लोग बोलते हैं बायर। बायर का रोल क्या है, कोई भी खरीदना, जो भी सामान खरीदना है वो सिर्फ बायर ही खरीद सकता है। टेंडर बनाना, डायरेक्ट परचेज करना, एल वन करना, ये सिर्फ बायर के आईडी में होगा। कंसाइनी के आईडी में क्या होगा, जो आप मटेरियल भेजते हो उसको रिसीव करना या सीआरसी बनाना, ये कंसाइनी के आईडी में होगा। मैंडेटरी तीन है यहाँ पे, बायर, कंसाइनी और पेमेंट अथॉरिटी। पेमेंट अथॉरिटी का काम है पेमेंट करना। यदि पीएफएमएस के थ्रू से पेमेंट नहीं कर रहे हो तो पीएफएमएस के थ्रू से पेमेंट कर रहे हो तो वो रोल होगा डीडीओ का। तो ये मैंडेटरी है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में तीन लोग होने ही चाहिए, बायर, कंसाइनी और पेमेंट अथॉरिटी, ये तीन लोग होने चाहिए। आइडेंटर और टेक्निकल इवैल्यूएटर ऑप्शनल है, आप चाहो तो रख सकते हो, नहीं भी रख सकते हो। आइडेंटर का काम क्या है, ये बायर को हेल्प करना। ये जो बायर है इनको हेल्प करने का काम है। बायर आइडेंटर क्या कर सकता है, जो चीज मान लो कुछ खरीदना है बायर को, उसको एलईडी लाइट खरीदना है, डस्टबिन खरीदना है, ऐसी चीजें खरीदना है, डायरेक्ट परचेज करना है, तो आइडेंटर उसको सिर्फ कार्ड में ऐड करके रख सकता है, खरीद नहीं सकता। जैसे अमेजन से आपको बहुत सारे सामान खरीदना है, आपने एक लिस्ट निकाला पचास आइटम का, और आपने एक अपने ऑफिस के स्टाफ को दे दिया, देखो मुझे ये पचास सामान खरीदना है, तो तुम क्या करो, अपने हिसाब से ये पचास सामान आप अमेजन में कार्ड करके रख दो, सिर्फ कार्ड खरीदना है, खरीदो मत, खरीदने खरीदना नहीं है, खरीदेंगे मैं देखूंगा, मुझे उसमें से पचास में से कौन कौन सामान मुझे पसंद आया वो वो खरीद लूंगा। तो क्या हो गया, बायर को अभी टाइम बच गया बायर का, तो ये काम आइडेंटर कर सकता है, मतलब बायर के अंडर आइडेंटर रह सकता है, वो सिर्फ ऐड टू कार्ट कर सकता है, पर खरीदेगा कौन, बायर, या बायर खुद ऐड टू कार्ट करके खुद भी खरीद सकता है। और है टेक्निकल इवैल्यूएटर। टेक्निकल इवैल्यूएटर जब टेंडर निकलता है तो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करने के लिए बायर और एक आदमी को असाइन कर सकता है टेक्निकल इवैल्यूएटर के तौर पे, जो डॉक्यूमेंट्स है तुम वेरीफाई करो, या बायर खुद भी कर सकता है। तो ये भी बायर के अंडर एक टेक्निकल इवैल्यूएटर बोल के आ सकता है। और ये तो बताया डीडीओ और पीएओ, यदि पेमेंट नॉन पीएफएमएस से हो रहा है या ई ग्राम स्वराज से नहीं हो रहा है तो पेमेंट अथॉरिटी बनेगा, यदि पीएफएमएस से हो रहा है तो डीडीओ बनेगा। जनरली लोग सबसे ज्यादा पीएओ बनाते हैं। पीएओ में क्या बेनिफिट है कि आप पीएफएमएस से भी पेमेंट कर सकते हो और ऑफलाइन मोड में भी पेमेंट कर सकते हो, दोनों ऑप्शन अवेलेबल होता है। और ये सबका हेड, ये सबको चलाने का, जैसे कंपनी का ओनर, वो हो गया प्राइमरी यूजर, जिसको हम लोग एचओडी बोलते हैं, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट। यही इनको रोल देगा, यही इनका मॉनिटरिंग करेगा, पूरे सबको चलाएगा, वो होगा प्राइमरी यूजर और यही होगा एचओडी। जैसे कि जिला परिषद, पंचायत समिति की बात करूंगा तो पंचायत समिति में हेड कौन होता है? पंचायत समिति का पूरा जितने भी आपके तालुका में पंचायत है, पंचायत समिति है, उसका हेड कौन होता है?
बीडीओ।
बीडीओ। तो यहाँ पे एचओडी कौन बनेगा? प्राइमरी यूजर कौन होगा?
बीडीओ।
पंचायत समिति का बीडीओ। और उसके नीचे हर एक जगह पे ग्राम पंचायत होगा और हर एक ग्राम पंचायत में एक बायर होगा, एक कंसाइनी होगा और एक पेमेंट अथॉरिटी होगा। ऐसे कंडीशन में क्या होता है, अभी वहां पे तीन आदमी मिलना बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो बायर और कंसाइनी हम लोग एक आदमी को दे देते हैं और पेमेंट अथॉरिटी एक आदमी को दे देते हैं। मतलब सरपंच को बायर और कंसाइनी दे देते हैं और पेमेंट अथॉरिटी ग्राम सेवक को दे देते हैं। और ये सब डिसाइड कौन करेगा? बीडीओ, क्योंकि बीडीओ के अंडर है। और जो भी ऑर्डर हो रहे हैं हर एक पंचायत समिति में, सबका मॉनिटरिंग भी प्राइमरी यूजर करेगा। पर प्राइमरी यूजर कुछ खरीद नहीं सकता, कुछ भी खरीद नहीं सकता, सिर्फ ये मॉनिटरिंग कर सकता है, देख सकता है, आईडी क्रिएट कर सकता है।
क्लियर है? बायर का रोल। अब यहाँ पे ये मत पूछो करना कैसे, उसके लिए क्लास अभी हमारा बचा हुआ है सिर्फ।
सर इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है कंसाइनी और बायर में?
हाँ, बायर खरीदेगा, मटेरियल रिसीव करने का काम, जब आप मटेरियल भेज दोगे तो उसको रिसीव करने का काम, जिसे स्टोर बोलते हो, तो वो कंसाइनी है।
जी sir, thank you.
Pallavi madam, Pallavi madam, madam आवाज आ रही?
हेलो सर, जो प्राइमरी यूजर है बीडीओ, वो बायर को सजेस्ट कर सकता है प्रोडक्ट लेने के लिए या?
हाँ मैडम बोलिए। हाँ हाँ, वो तो हेड है ना, तो वो तो कर ही सकता है।
हाँ, वो वो खुद परचेस नहीं कर सकते, लेकिन
नहीं कर सकता पर बायर्स, हाँ बायर को सजेस्ट करके उनसे खरीद सकता है।
उनसे खरीद सकते हैं।
Yes yes.
और फिर पेमेंट वगैरह सब?
पेमेंट वगैरह डिसाइड होगा, जो जब बायर खरीदेगा तो वहां पे पूछता है जो पेमेंट कौन करेगा, पीएओ करेगा।
हाँ,
यहाँ पे उनके पास दो ऑप्शन रहेगा, एक पेमेंट अथॉरिटी का और एक प्राइमरी यूजर का। ये पेमेंट कर सकता है, या फिर जो वहां का पेमेंट अथॉरिटी रहेगा तो कौन पेमेंट करेगा,
यानी कि बायर खरीदी करके प्राइमरी यूजर पेमेंट कर सकते हैं।
हाँ कर सकता है, यस। या फिर ऑफलाइन मोड में डाल सकता है, तो वहां पे आपको कोई पेमेंट अथॉरिटी चूज ही नहीं करना है, सिर्फ वो पेमेंट आपके ऑनलाइन जो भी पोर्टल से पेमेंट करना है उससे पेमेंट कर दो और उसका डिटेल्स अपडेट कर दो।
ओके okay okay, thank you.
Dinesh sir, Dinesh Pawar.
हाँ सर, ये डीडीओ नीचे पीएओ जो है उसका रोल पेमेंट करने का रहता है समझो, लेकिन अभी वो ऑनलाइन नहीं किया, उसने ऑफलाइन पेमेंट कर दिया, चेक से कर दिया, तो उनको GEM पे कुछ करना पड़ता है।
हाँ हाँ।
जैसे अभी बायर ने समझो ऑर्डर डाला तो GEM पे लॉगिन करके उसने सब कुछ किया, कंसाइनी पे जो किया वो उसने GEM को लॉगिन करके सीआरसी क्रिएट किया, तो ये पीओ को और डीडीओ को क्या करना पड़ता है लॉगिन करके?
हम्म हम्म। जो पेमेंट करेगा वो ऑफलाइन चेक से करो या फिर ई ग्राम स्वराज पोर्टल से करो या फिर चेक।
नहीं नहीं, तो वो तो ऑफलाइन किया ना उसने, पेमेंट तो ऑफलाइन किया, लेकिन इनका भी एक ये बनता है यूजर नेम पासवर्ड बनता है, तो वो क्या करते हैं मतलब GEM को लॉगिन करके उनको क्या करना?
हाँ मैं आपको बता रहा हूँ सर, मेरा तो, मेरा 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 पूरा तो सुन लीजिए पहले, मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ।
हाँ
मैं बोलूं अभी?
हाँ
कंसाइनी मटेरियल रिसीव किया और उसने आगे भेज दिया।
बराबर,
अभी पेमेंट अथॉरिटी जो भी है एक्स वाई जेड, चाहे बीडीओ है या ग्राम सेवक है, उसने पेमेंट किया, कैसा भी पेमेंट किया, ई ग्राम स्वराज से किया या फिर उसने ऑनलाइन नेट बैंकिंग से आपको डायरेक्ट ट्रांसफर कर दिया या फिर चेक दे दिया या फिर डीडी दे दिया, चलो कैश चलता नहीं, मैंने समझा कि कैश भी दे दिया, कैसे भी पेमेंट किया, जैसा आपको पेमेंट करना है कर दिया, उसका जो रिसिप्ट होगा वो ऑनलाइन पोर्टल पे अपडेट करना पड़ता है, जो उनका पेमेंट अथॉरिटी होगा वो।
ओके,
यदि पेमेंट अथॉरिटी नहीं करता है तो वो रोल बायर प्राइमरी यूजर के पास है, ये भी उसको अपडेट कर सकता है।
अच्छा प्राइमरी यूजर भी मतलब अपडेट कर सकता है पीओ का काम वो खुद कर सकता है।
यदि पीओ वो चूज नहीं किया ऑर्डर करते वक्त तभी तो।
अच्छा। मतलब ऑर्डर वो करते वक्त पीओ चूज चूज करना पड़ता है।
हाँ। चूज करना पड़ता है।
अच्छा जैसे बायर और कंसाइनी ज्यादा होते हैं वैसे पीओ भी, भी मतलब मल्टीपल हो सकते हैं कि वो एक ही हो सकते हैं क्या?
हाँ हो सकते हैं ना, हो सकते हैं, हो सकते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा। Thank you thank you.
ठीक है, क्लियर है?
हाँ ठीक है।
और कोई डाउट्स किसी को? चलो तो नेक्स्ट आते हैं साजिद सर। साजिद सर,
सर ये डीडीओ का रोल क्या रहेगा?
यदि ई ग्राम स्वराज या पीएफएमएस है, पी ई ग्राम स्वराज नहीं पीएफएमएस बोलते हैं। पीएफएमएस पोर्टल देखा है क्या आप लोगों ने?
नहीं सर।
नहीं देखा है।
एक पोर्टल होता है पीएफएमएस, जनरली इस पे सेंट्रल गवर्नमेंट ज्यादा रहती है। सेंट्रल गवर्नमेंट जैसे कि मिलिट्री हो गया, रेलवे है, ये लोग पेमेंट जो भी करती है पीएफएमएस से ही करती है। तो इस पोर्टल में यदि उनका रजिस्ट्रेशन, इस पोर्टल से यदि पेमेंट करना है ऑनलाइन, तो फिर उनको डीडीओ का ही रोल देना पड़ेगा, फिर वो पीएओ नहीं चलेगा, फिर उनको डीडीओ बनाना पड़ेगा।
ओके ओके
इस पोर्टल से पेमेंट हुआ तो
अच्छा डीडीओ बोले तो?
ये पेमेंट अथॉरिटी उनको एक असाइन किया है। अब इसका फुल फॉर्म तो मैंने भी देखा नहीं, अब देख लो डीडीओ का फुल फॉर्म क्या है। DDO
disbursing drawing officer होता है sir.
हम्म हम्म।
Drawing and disbursing officer, ठीक है। हाँ, पीएफएमएस कंपलसरी है, ई ग्राम स्वराज बोलते हैं। सचिन सर का कंसर्न बराबर है, पर पेमेंट अथॉरिटी यदि रहा, यदि आपने पेमेंट अथॉरिटी के थ्रू पेमेंट किया है तो आप ई ग्राम स्वराज में जाके पेमेंट कर सकते हो और उनका डिटेल्स अपडेट कर सकते हो। डीडीओ में रहा तो क्या होगा, आपको ऑफलाइन का ऑप्शन ही नहीं मिलेगा, वो डायरेक्ट आपको वहां पे लिंक कर देगा उस वेबसाइट में, रीडायरेक्ट कर देगा। और पेमेंट अथॉरिटी रहा तो रीडायरेक्ट नहीं करेगा, आपको यहाँ पे जाके मैनुअली पेमेंट करना पड़ेगा और उसका रिसिप्ट आप अपलोड करेंगे, बस इतना ही डिफरेंस है। क्लियर है? किसी को डाउट्स है इसमें? चलो आगे चलते हैं।
सर हेलो
हाँ बोलिए।
सर उसमें अपने को दोनों में से कोई भी एक ही क्रिएट करना रहता है बायर्स को?
नहीं, आप दोनों क्रिएट कर सकते हो।
दोनों भी क्रिएट कर सकते हैं लेकिन दोनों अलग अलग आदमी चाहिए ना उसके लिए फिर से।
दोनों, हाँ फिर दोनों अलग अलग आदमी चाहिए।
अच्छा अच्छा ठीक है।
ऑफर मल्टीपल प्रोक्योरमेंट ऑप्शन, जैसे हम लोगों ने इसके बारे में ऑलरेडी डिस्कशन किया। जैसे यहाँ पे किस किस तरीके से परचेज होता है, एक डायरेक्ट परचेज होता है, कितनी है डायरेक्ट परचेज की लिमिट कितनी है?
पच्चीस हजार।
पच्चीस हजार बराबर। एल वन की
पाँच लाख।
पाँच लाख।
पच्चीस से पाँच लाख।
पच्चीस से पांच लाख। बीड की लिमिट
अनलिमिटेड।
पाँच लाख से अबव।
है
पाँच लाख से अबव।
फाइव लाख से अबव।
पांच लाख से अबव,
सर पच्चीस हजार से अबव। या
पच्चीस हजार से अबव। मेरे पास एक सौ रुपया का मुझे बीड निकालना है, तो क्या बीड नहीं निकाल सकता?
नहीं सर, कुछ भी हो सकता है, इस, इसको डिफाइंड नहीं है ये, ये डिफाइंड नहीं है सर, कुछ भी हो सकता है ये।
भी हो सकता है सर, अनडिसाइडेड नहीं है।
ये डिफाइंड यस हंड्रेड एक रुपया मैंने बोला था, एक रुपया का भी बीड निकल सकता है और एक हजार करोड़ का भी बीड निकल सकता है,
अनलिमिटेड
यही है सर।
ठीक है। और एक पैक बीड बोलते हैं, पीएसी। पीएसी मतलब
है।
पैक, हाँ ये तो हमने भी बोला। इसको फुल फॉर्म बोलते हैं प्रोप्राइटरी आर्टिकल सर्टिफिकेट। देखो आप लोग यस स्पेसिफिक प्रोडक्ट नहीं, specific brand and model.
स्पेसिफिक प्रोडक्ट के लिए मतलब ना
Buyer कभी भी कभी बोल नहीं सकता मुझे लैपटॉप चाहिए, तो बायर ये नहीं बोल सकता मुझे एचपी का ही लैपटॉप चाहिए और यही मॉडल चाहिए, ऐसा बायर नहीं बोल सकता। बायर ये जरूर बोल सकता है मुझे आई फाइव चाहिए, टू फिफ्टी सिक्स जीबी में चाहिए, आठ जीबी रैम चाहिए, इक्कीस इंच का मॉनिटर चाहिए, ऐसा जरूर बोल सकता है। पर यह नहीं बोल सकता मुझे एचपी में ही चाहिए या मुझे डेल में चाहिए या लेनोवो में चाहिए या एप्पल में चाहिए, ऐसा बायर नहीं बोल सकता। पर कभी-कभी बायर को ऐसी रिक्वायरमेंट आ जाती है कि उसको वही ब्रांड चाहिए, वही मॉडल चाहिए, ऐसे कंडीशन में वो पैक बिड निकाल सकता है। तब आप जो कोट करोगे वो वही करोगे जो ब्रांड चाहिए और जो मॉडल चाहिए, वो छोड़ के दूसरा पॉसिबल ही नहीं होगा। और सबसे ज्यादा सेटिंग भी पैक बिड में ही होता है। यदि कोई बायर सेलर ने, आप ओईएम हो और आपने कोई सजेशन कर दिया बायर को कि सर इसमें से एक प्रोडक्ट बंच बिड बना दो और एक प्रोडक्ट का पैक बिड बना दो, ये टेंडर कोई भी नहीं भर पाएगा। हंड्रेड परसेंट मैनेज, मैनेज मतलब हंड्रेड एंड वन परसेंट मैनेज होगा।
सर, मतलब क्या बोल रहे हैं आप, एक पोर्ट का पीएसी बनाया उसने।
मान लो दस प्रोडक्ट है, दस प्रोडक्ट में कोई भी एक प्रोडक्ट यदि पैक बिड बना दिया और उसका आप ओईएम हो तो वो bid hundred percent manage.
ओके Sir, buyer को पैक बिड बनाने के लिए कुछ अलग से करना पड़ता है क्या?
आ, देखो एज ए रूल तो अप्रूवल लेना पड़ता है, पर यदि आप लोग पंचायत समिति में या जिला परिषद में काम कर रहे हो तो ये वहाँ पे तो रूल्स आपको है ना? एनीवे, चलो स्टेट लेवल पे ये सब ज्यादा नहीं फॉलो होता, पर as a rule pack bid के लिए अप्रूवल लेना पड़ता है एचओडी से, जो मुझे वही ब्रांड क्यों चाहिए। क्लियर है?
सर एचओडी बोले तो फिर से जो अपना जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जो है प्राइमरी यूजर वही।
हाँ हाँ, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ, यहाँ से, यस, इससे समझ में आया पैक बिड। तो याद रखो पैक बिड मतलब मैनेज ज्यादा, तो टेंडर भरते वक्त पैक बिड सोच समझ के भरो। ऐसे आपको बता ही दूँगा मैं कौन सा टेंडर मैनेज है, देख के आपको पता चल जाएगा आगे। कस्टम बिड या बीओक्यू बिड, जो मार्केट में प्रोडक्ट नहीं है, जैसे कि हम लोग बात कर रहे थे अभी, कोई तो मुझे बोल रहा था ये मशीन नहीं है मार्केट में तो क्या करूँ। तो जो भी प्रोडक्ट मार्केट में नहीं है या कोई भी सर्विसेज मार्केट में नहीं है, अभी बायर को पेंटिंग करवाना है, अब पेंटिंग सर्विसेज नहीं है GEM पे, तो क्या करेगा वो?
यस सर, मैं बोल रहा
तो बायर वो डायरेक्ट परचेज नहीं कर सकता, एल वन नहीं कर सकता, बिड टू आर ए नहीं कर सकता, पैक बिड नहीं बना सकता। वो क्या कर सकता है? तो वो कस्टम बिड या बीओक्यू बिड बना सकता है और उसके थ्रू से वो खरीद सकता है। उस टाइम पे आप यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हो। जो भी चीज मार्केट में अवेलेबल नहीं है उसका कस्टम बिड या बीओक्यू बिड बनता है। दोनों में छोटा डिफरेंस है। बीओक्यू बिड जो बनता है उसकी जो एस्टिमेट वैल्यू है वो पांच लाख से काम कम नहीं होना चाहिए। बीओक्यू बिड की एस्टिमेट वैल्यू पांच लाख से कम नहीं होनी चाहिए। एज ए रूल बता रहा हूं, करने के लिए लोग दस दस रुपया का भी बिड बना देते हैं बीओक्यू, वो अलग बात है, पर एज ए रूल पांच लाख से कम नहीं होना चाहिए। ये हो गया। सेकंड, कस्टम बिड में क्या है, यही कस्टम बिड की यदि बात करेंगे तो कस्टम बिड में कोई भी अमाउंट का चलता है, पर इसमें भी एक रूल है कि यदि कस्टम बिड निकालना है तो उसके लिए जो मिनिमम डेज है टेंडर का वो मिनिमम ट्वेंटी वन डेज होना चाहिए, मिनिमम ट्वेंटी वन डेज होना चाहिए। उससे कम का यदि आपको निकालना है तो सेम आपको एचओडी से अप्रूवल लेना पड़ेगा। कम मतलब कितना कम, मिनिमम टेंडर का डेज कितना आता है GEM पे, मिनिमम जो है वो दस दिन है। तो दस दिन यदि कस्टम बिड निकालना है तो आपको एचओडी से या प्राइमरी यूजर से अप्रूवल लेना पड़ेगा। उसके बेस पे आप कस्टम बिड दस दिन का निकाल सकते हो, नहीं तो मिनिमम इक्कीस दिन के लिए निकालना पड़ेगा, ट्वेंटी वन डेज के लिए। वही बीओक्यू बिड में है क्या, यदि आप बीओक्यू बिड निकाल रहे हो तो इसकी कोई लिमिट नहीं है, मतलब मिनिमम आप दस दिन के लिए भी टेंडर निकाल सकते हो। दस दिन से कम तो नहीं कर सकते, पर दस दिन कर सकते हो without any approval. BOQ bid में एक साथ 199 आइटम्स का टेंडर एक साथ फ्लोट कर सकते हो।
ये बीओक्यू बिड में पॉसिबल है, जो कस्टम बिड में पॉसिबल नहीं है। उसमें भी है, पर वो पूरा दिन भर जाएगा फिर बायर को, और वही बीओक्यू बिड 199 आइटम का पाँच मिनट में टेंडर निकल जाएगा। तो ये सब उनके कुछ डिफिनेशन है। जब हम लोग टेंडर क्रिएट करेंगे तो आपको और भी ज्यादा ये सब चीजें क्लियर होता हुआ जाएगा। राम सर बोलिए। राम सर।
हेलो।
हाँ
जी सर। सर बायर में पीडब्ल्यूडी भी रजिस्टर होता है?
सर, जो भी डिपार्टमेंट है, बायर क्या गवर्नमेंट, पीडब्ल्यूडी गवर्नमेंट का है या प्राइवेट कंपनी है?
सर गवर्नमेंट।
हाँ तो गवर्नमेंट है तो कर सकती है, कोई भी गवर्नमेंट कर सकती है।
जी जी। Okay thank you.
Mishra sir.
Sir इस कस्टम बिड और बीओक्यू को एक बार दोबारा से मतलब इवैल्यूएट कर लीजिए।
कस्टम बिड या बीओक्यू बिड में वैसे प्रोडक्ट्स या सर्विसेज आएँगे जो मार्केट में नहीं है। कस्टम बिड की जो लिमिट है मिनिमम 21 डेज है, बीओक्यू बिड की मिनिमम डेज 10 दिन का है। बीओक्यू बिड मिनिमम 5 लाख के ऊपर होना चाहिए, 5 लाख के नीचे बीओक्यू बिड नहीं निकाल सकते। कस्टम बिड में ऐसे अमाउंट का कोई लिमिट नहीं है। क्लियर है?
यस क्लियर है।
और कोई डाउट है किसी को?
हेलो।
हाँ बोलिए।
सर कस्टम बीड के बारे में आपने बोला कि इसी आइटम के लिए बनता है कि जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो फिर मिलेगा कैसे उसको बायर को आइटम वो?
हाँ हाँ। बायर को मिलेगा का मतलब कैसे? वो बायर बिड निकाल देगा, जिसको अभी जिसको कोट करना है कोट कर दो।
पर मार्केट में अभी अवेलेबल नहीं है तो कोर्ट को।
नहीं है, हाँ तो मार्केट में अवेलेबल नहीं है इसलिए तो ये बिड निकालेगा ना, टेंडर निकाल देगा ना।
अच्छा। तो फिर अभी मतलब मैं ऐसा मैं ऐसा समझ रहा हूँ कि अगर वो GEM पे अवेलेबल नहीं होगा वो कैटेगरी, वो प्रोडक्ट,
मार्केट में मान लो आई का लैपटॉप है, हाँ कैटेगरी या प्रोडक्ट दोनों।
प्रोडक्ट प्रोडक्ट प्रोडक्ट,
हाँ अभी लैपटॉप अवेलेबल है पर I three के साथ पांच सौ बारह जीबी एस एस डी के साथ बीस जीबी का बत्तीस जीबी का रैम का प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है।
तो मैं ये समझ रहा हूँ कि सेलर को उसका नया कैटेगरी बनाना पड़ेगा बिड भरने, बिड भरने से पहले।
नहीं, सेलर कैटेगरी नहीं बनाएगा सर, कैटेगरी बनाने का परमिशन नहीं है। बायर उसका बिड निकालेगा और आप विदाउट एनी कैटेगरी आप डायरेक्ट टेंडर भर पाओ।
कैटलॉग बना, कैटलॉग, कैटलॉग तो बनाएगा, कैटलॉग बनाएगा।
कैटलॉग बनाना भी नहीं पड़ेगा, आप डायरेक्ट वो टेंडर भर पाओगे।
अच्छा, okay, thank you sir.
हाँ उसके process अलग है। हाँ वही बोला, भरने के प्रोसेस अलग है, वो मैं आपको आगे आगे समझाऊँगा। इसके लिए कोई कैटलॉग या कैटेगरी क्रिएशन करने की जरूरत नहीं पड़ती। क्लियर है?
Clear sir, clear.
हाँ दिनेश सर बोलिए।
बीओक्यू के लिए ओईएम का भी ऑथराइजेशन या उसका भी जरूरत नहीं पड़ता है क्या?
वो तो डिपेंड, ये तो डॉक्यूमेंटेशन का पार्ट हो गया, बायर को जो चाहिए वो लगेगा।
अच्छा, मतलब जो डॉक्यूमेंट बायर जो मांगेगा वही लगेगा ना?
हाँ वो तो वो लगेगा। हाँ,
ओके।
सेलर में भी प्राइमरी एंड सेकेंडरी यूजर है बायर की तरह। प्राइमरी यूजर जिसके आप आधार कार्ड से या पैन कार्ड से लिंक करके आप आईडी बनाते हो फर्स्ट टाइम, वो प्राइमरी यूजर है। आप वहाँ पे सेकेंडरी यूजर भी बना सकते हो, उसको अलग-अलग रोल दे सकते हो, जैसे बीड पार्टिसिपेट करना, ऑर्डर प्रोसेस करना और कोई डॉक्यूमेंट्स या कैटलॉग बनाना, ये सब का रोल बेस्ड आप सेकेंडरी यूजर भी क्रिएट करवा सकते हो। तो ये आपका भी काम को डिफाइन या आपके हाथ के नीचे लोग सेलर में भी आप बना के रख सकते हो, तो उसके लिए आपको यहाँ पे बताया गया है। साजिद सर।
सर जैसे कोई कंपनी है तो वो कंपनी जो अपना अकाउंट बनाएगी अगर, तो एज ए प्राइमरी यूजर होगा वो, या मतलब मान लिया फॉर एग्जांपल मैं ही हूँ तो सर मैं अकाउंट बना रहा हूँ तो मुझे अकाउंट बनाने के लिए कंपनी का पैन नंबर यूज करना पड़ेगा या अपना पैन नंबर यूज करना पड़ेगा सर?
हम्म। हाँ, कंपनी का होगा ना, कंपनी के नाम से अकाउंट बनेगा तो कंपनी का।
अच्छा, और जो सर पेमेंट
अभी कंपनी में आप कुछ काम करते हो, आप वहाँ का स्टाफ हो और आपके नाम से भी अभी बोल रहा है कि अभी वो जो मेन हो गया प्राइमरी यूजर, अभी आपको पूरा कंपनी नहीं चाहती कि आप मेरा पूरा अकाउंट देखो, वो चाहती है कि आप स्टोर वाले हो तो स्टोर का जो काम है वही देखो।
जी जी जी
तो आपको एक आपके नाम से एक आईडी बना के दे देगा और उसमें आपको आपका रोल दे देगा, तो आपको आपके आईडी में वही दिखेगा जो उसने रोल दिया है।
ओके सर। और सर एक चीज ये पूछना था, जैसे हमने अपने नाम से अकाउंट बनाया, उसमें हमने डॉक्यूमेंट कंपनी के यूज किए हैं, तो उसमें सर हमारा नेम चेंज हो सकता है क्या उसमें?
हम्म। नहीं,
अच्छा, वो नेम वही रहेगा सर। तो बिलिंग वगैरह सब हमारे नाम से होगी, कंपनी के नाम से होगी सर वो?
नहीं, सर ऐसा तो अभी फिलहाल पहले बनता था, अभी तो वो बनता ही नहीं है, अभी तो ऑथेंटिकेशन हो गया है, तो पहले तो बन जाता था, अभी तो ये अभी यदि नया अकाउंट बनाओगे तो ये पॉसिबल ही नहीं है।
ओके, अच्छा सर, ठीक है सर, ठीक है, thank you.
आगे कैटेगरी, ये हमारा लास्ट आज का टॉपिक्स रहेगा कैटेगरी, जिसका हम लोग बात कर रहे थे। Q one, Q two, Q three. कोई है जिसने Q one, Q two quadrant के प्रोडक्ट सुना नहीं है? Quadrant Q one, Q two सुना है क्या?
जी सर, नहीं सुना है सर। नो सर।
नहीं सुना?
No sir.
नहीं सर।
No sir, नो आइडिया।
अरे भाई ये तो सबसे ज्यादा फेमस है। Quadrant one, quadrant two, quadrant three, quadrant four, Q four item बोलते हैं हम लोग।
नहीं, नहीं आइडिया।
नहीं सुना है सर।
जैसे कि डस्टबिन दिया, डस्टबिन का कैटेगरी मिल गया मुझे। अभी देखो हर एक कैटेगरी के बाजू में एक कैटेगरी के ऊपर लिखा रहेगा जो ये किससे बिलोंग करता है, क्यू वन से, क्यू टू से, क्यू थ्री से, क्यू फोर से या क्यू सिक्स से।
यहाँ लिखा ये जो फ़ूड ऑपरेटर पैडल बिन है, ये किस कैटेगरी से बिलोंग कर रहा है? Q3 से। ये किससे बना बिलोंग कर रहा है? Q3 से। ये भी Q3 से। दूसरा ले लो एलईडी ले लेते हैं। एलईडी लाइट में सब कुछ है। Q1 भी है Q Q1 नहीं Q2 है। ये देखो एलईडी पैटर्न किसमें है? Q2 में। ये वाला Q3 में, ये वाला Q3 में, ये वाला Q4 flash light Q4 में भी है। तो आपको ऐसे नज़र आएँगे। तो ये जो कैटेगरी है, वो किस क्वाड्रेंट से बिलोंग करता है, वो आपको पता चलेगा। ये इसलिए पता करना ज़रूरी है क्योंकि सबके रूल्स अलग है। Q1 के रूल्स अलग है Q2 के रूल्स अलग है Q3 के रूल्स अलग है Q4 के रूल्स अलग है Q5 के रूल्स अलग है एंड Q6 के रूल्स अलग है। मतलब आप ये कैटेगरी देख के ही पता कर सकते हो कि इसमें हम प्रोडक्ट कैसे डालना है और इसके रूल्स क्या फॉलो करना है, क्योंकि ये Q2 से है। Q3 के रूल्स देख के पता करोगे। तो समझते हैं क्या है इनके रूल्स। Q1 Q1 में रीसेलर को रीसेलर को एंट्री नहीं है। रीसेलर और ओईएम में डिफरेंस तो पता है ना, जो मैन्युफैक्चरर है वो ओईएम। यदि मैं कोई चीज़ किसी से खरीद के बेच रहा हूँ तो मैं रीसेलर। तो Q1 category में रीसेलर को एंट्री ही नहीं, मतलब हम अपना प्रोडक्ट नहीं बेच सकते। जैसे कि Q1 में है क्या, जनरली ऑटोमोबाइल्स Q1 में, जैसे कि कार, इलेक्ट्रिक कार्स ले लो या कोई भी कार ले लो, बाइक, कार्स, है ना। तो यहाँ पे देखो सब सिर्फ़ ओईएम ही बेच रहा है, कहीं पर आपको रीसेलर नज़र नहीं आएगा। दिख रहा है कहीं पर रीसेलर? क्योंकि रीसेलर को एंट्री नहीं है। अभी मेरे पास मान लो मारुति कंपनी का, मेरे पास मारुति कंपनी का शोरूम है, मैं पुणे में हूँ और पुणे में मेरे पास मारुति कंपनी का शोरूम है। तो क्या मैं GEM पे मारुति कंपनी का मेरे पास शोरूम है, मैं ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर हूँ, इसलिए तो शोरूम है मेरे पास। तो क्या मैं GEM पे मारुति की कार GEM पे मैं बेच सकता हूँ?
नहीं बेच सकते ना सर।
नहीं नहीं नहीं।
नहीं बेच सकते, बराबर, यही जानना था मुझे, क्योंकि मैं रीसेलर हूँ। इसका ओईएम कौन है? मारुति सुजुकी वाले खुद, तो वही बेच सकता है, क्योंकि Q1 में जो भी प्रोडक्ट Q1 से बिलोंग करेगा उसमें रीसेलर को एंट्री नहीं है।
क्लियर?
लेकिन सर, एक्सक्यूज मी सर, समझो कोई डीलर गवर्नमेंट में काम कर रहा है और उनको इंक्वायरी आई है, तो वो क्या ओईएम के थ्रू मतलब?
हाँ हाँ, ओईएम से ही यहाँ पे पहले ही वही तो बता रहा हूँ, ये एंट्री नहीं है। जो भी कैटेगरी Q1 से बिलोंग करेगा उसमें रीसेलर को एंट्री नहीं है,
हाँ हाँ। अच्छा,
सिर्फ ओईएम ही बेच सकता है। जो भी कैटेगरी, मैं कार के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, जो भी कैटेगरी Q1 से बिलोंग करेगा। क्लियर?
तो मतलब वो उसको मतलब कुछ काम ही नहीं है क्या? मतलब वो सिर्फ सिर्फ आगे इंक्वायरी पास ऑन कर देना है मतलब?
वो आएगा ही नहीं इंक्वायरी, जब प्रोडक्ट ही लिस्टिंग नहीं है तो इंक्वायरी कहाँ से आएगा GEM पे?
अच्छा।
उसके लिए तो प्रोडक्ट लिस्टिंग होना चाहिए।
हम्म।
आप लिस्टिंग ही नहीं कर पाओगे तो आएगा कहाँ से?
नहीं समझो कोई डिपार्टमेंट में है, समझो डिपार्टमेंट,
वो तो इंटरनल है, वो तो हाथों हाथ कैसे भी करो, वो तो हम GEM के बारे में फिर GEM को बाईपास कर रहे हैं ना, GEM को बाईपास करने का तो हम तो यहाँ उसके बारे में तो कुछ भी हो सकता है,
हाँ, बैंक को बाईपास करके करना। ओके ओके, नहीं नहीं मतलब GEM के थ्रू ही है, क्योंकि अभी तो सब GEM के थ्रू ही जाते हैं ना कार वगैरह तो।
GEM के थ्रू से कैसे होगा? हाँ तो GEM के थ्रू से हो ही नहीं सकता ना, मैं तो वही बता रहा हूँ, वो तो सवाल ही नहीं होता, आप, आप ही बाईपास कर रहे हो ना।
अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
क्लियर हो गया? Q1, जो भी Q1 category में होगा उसमें रीसेलर को एंट्री नहीं है।
हाँ हाँ।
आते हैं Q2। Q2 में क्या प्रोडक्ट है? IT के पूरे laptop, desktop, printer, projector, cartridge भी, ये सब Q2 में है। और भी बहुत सारी चीजें Q2 में है, जैसे कि एलईडी का हम लोगों ने बैटन लाइट भी देखा था, Q2 में है। ऐसे बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे इक्विपमेंट है जो Q2 में है। तो जो भी कैटेगरी Q2 से बिलोंग करेगा उसमें दोनों बेच सकता है, ओईएम भी और रीसेलर भी, बट वन कंडीशन, सिर्फ ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर ही बेच सकता है। मतलब विदाउट ऑथराइजेशन के बगैर आप Q2 का प्रोडक्ट नहीं बेच सकते। मतलब यहाँ पे आपके पास ऑथराइजेशन नंबर होना ही चाहिए। जैसे कि डेस्कटॉप ले लेता हूँ, डेस्कटॉप कंप्यूटर बोलते हैं, है ना, डेस्कटॉप। अभी यदि आपको कोई भी कंपनी का बेचना है, मुझे एचपी कंपनी का डेस्कटॉप बेचना है, तो मेरे पास एचपी कंपनी का ऑथराइजेशन होना चाहिए, तो ही मैं Q2 item का प्रोडक्ट बेच पाऊँगा, जो भी कैटेगरी Q2 से बिलोंग करेगा। विदाउट ऑथराइजेशन मैं H, कोई भी Q2 का आइटम नहीं बेच सकता। क्लियर है Q2 का आइटम?
बेच दोनों सकता है, ओईएम भी और रीसेलर भी, but only with authorization. Without authorization यहाँ पे एंट्री नहीं है। आते हैं Q3, Q3 पे। Q3 पे फर्नीचर है, लैब है, ऑफिस है, और इक्विपमेंट है, टेक्सटाइल है, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो Q3 से बिलोंग करता है। बहुत सारे प्रोडक्ट है, एलईडी लाइट, डस्टबिन, ये सभी Q3 से बिलोंग करता है। बहुत सारी चीजें हम लोगों ने देखा, जैसे कि हम लोगों ने डस्टबिन भी देखा था, डस्टबिन में सभी चीजें Q3 से ही था, है ना। सब देखो Q3 category, जो भी कैटेगरी के सामने Q3 लिखा रह रहा है। तो Q3 के लिए डिपेंड अपॉन ब्रांड, यहाँ पे भी दोनों बेच सकता है, रीसेलर भी और ओईएम भी। और यहाँ पे ऑथराइजेशन नंबर की जरूरत है क्या? कुछ चीजों को ऑथराइजेशन लगेगा, कुछ चीज को ऑथराइजेशन के बगैर भी हम बेच सकते हैं। तो किसको बेच सकते हैं और किसको नहीं बेच सकते? तो देखो, जो प्रोडक्ट, मान लो ये पॉलीवेल कंपनी है, ये पॉलीवेल कंपनी डिसाइड करेगी कि इसको बेचने के लिए ऑथराइजेशन लगेगा या नहीं लगेगा। तो मुझे कैसे पता चलेगा जब पॉलीवेल कंपनी ने क्या डिसाइड किया है? तो इस प्रोडक्ट को खोलने से पता चलेगा। इस प्रोडक्ट को खोलो और यहाँ पे देखो इसमें क्या लिखा है। यदि इसमें रीसेलर नॉट वेरीफाइड और कैटलॉग नॉट वेरीफाइड लिखा है, दैट मीन्स आप इस कैटेगरी में, ये कैटेगरी में ये ब्रांड का प्रोडक्ट को आप विदाउट एनी ऑथराइजेशन बेच सकते हो। इस कैटेगरी में ये ब्रांड का प्रोडक्ट विदाउट एनी ऑथराइजेशन बेच सकते हो, क्योंकि इसमें दोनों नॉट वेरीफाइड है। सेम हम लोग और एक प्रोडक्ट लेते हैं, जैसे ये है एरेस्टो। अभी ये ब्रांड का प्रोडक्ट लेते हैं, इसमें क्या है देखते हैं। अब इसमें देखो क्या है, ये वाला भी बेच सकते हैं विदाउट एनी ऑथराइजेशन। ये ब्रांड का भी प्रोडक्ट हम लोग बेच सकते हैं विदाउट एनी ऑथराइजेशन। अब ये जी आई, इसको देखते हैं, इसको भी बेच सकते हैं, मिल नहीं रहा है देखो, बाद में खाली ओईएम वाले ही मिलते हैं कभी कभार, तो अभी ओईएम वाले मिल नहीं रहे। हाँ अभी देखो ये, ये है देखो फॉरेस्ट्री कंपनी। अभी ये वाला प्रोडक्ट देखो, इसका प्रोडक्ट देख लो फॉरेस्ट्री का, इसमें क्या लिखा है, ओईएम वेरीफाइड। जिसमें ओईएम वेरीफाइड आएगा उसमें ये वाला प्रोडक्ट भी ओईएम भी बेच सकता है और रीसेलर भी बेच सकता है, पर रीसेलर को बेचने के लिए इस कंपनी से ऑथराइज करवाना पड़ेगा, तो ही इस ब्रांड का प्रोडक्ट आप बेच पाओगे। ये Q3 का नॉर्म्स है। क्लियर है या कोई डाउट है?
हाँ सर।
साजिद सर बोलिए।
हेलो बोलो हेलो।
हेलो।
हेलो सर सर मैं पूछा था कि ओएम तो जनरली हमारे क्यू वन क्वाड्रेंट में चले गए हैं।
हाँ।
तो या उसमें से पर्टिकुलर कैटेगरी डिफाइंड है सर कि सिर्फ यही कैटेगरी मटेरियल रहेगा उसमें यही प्रोडक्ट रहेगा मतलब यही सर।
हाँ। हाँ। वो कैटेगरी बेस्ड है सर, जो कैटेगरी जिस क्वाड्रेंट से बिलोंग करता है।
ओके ओके अच्छा तो और इसमें क्यू थ्री में सर जिसमें प्रोडक्ट में अगर हमें कंपनी से अप्रूवल मिलेगा तो ही हम बेच पाएँगे अदरवाइज नहीं बेच पाएँगे इसको।
नहीं, मैंने बोला ये डिपेंड अपॉन ब्रांड। जैसे ये ब्रांड का प्रोडक्ट बेचना है तो फिर इसमें क्या लिखा है, ओईएम वेरीफाइड है। तो ये यदि आपको ये ब्रांड का बेचना है तो फिर आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा। सेम हम लोग दूसरा ब्रांड देख रहे थे पॉलीवेल, यही कैटेगरी है पर ब्रांड बदल गया। अब ये ब्रांड का आपको प्रोडक्ट बेचना है तो इसमें क्या है, नॉट वेरीफाइड है, तो आपको इसके लिए कोई ऑथराइजेशन लेने की जरूरत नहीं, विदाउट ऑथराइजेशन बेच पाओगे आप।
Okay sir okay.
क्लियर है?
हेलो।
हाँ बोलिए।
हाँ सर, जैसे क्यू थ्री में हमने आइटम डाला है, ठीक है।
हम्म।
हाँ, वो तो जैसे कंपनी का ऑथोराइजेशन के लिए ऑथोराइजेशन लेटर चाहिए या क्या होता है प्रोसेस?
नहीं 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 नहीं, आपको उस कंपनी से बात करना पड़ेगा। जब प्रोडक्ट डालोगे, प्रोडक्ट डालने के बाद आपको उस कंपनी को बताना पड़ेगा जो मैंने एक प्रोडक्ट डाला है आप उसको अप्रूव कर दो।
हाँ। हाँ।
ये क्यू थ्री में और क्यू, हाँ
अच्छा, क्यू थ्री में मैंने डाला है सर, और कंपनी यानी कि जो मेरी कंपनी है जैसे कि बजाज, ठीक है, लेकिन बजाज अभी ऑनलाइन नहीं है GEM PORTAL पे, तो क्या करेंगे?
हाँ, नहीं, GEM जब ऑनलाइन नहीं है तो ऐसा ही नॉट वेरीफाइड बोल के आएगा फिर,
अच्छा, तो उसको फिर पहले कंपनी को अपने को क्या?
फिर उसके लिए ऑथराइजेशन लगेगा ही नहीं। यदि वो बजाज कंपनी GEM पे नहीं है तो उसके प्रोडक्ट में नॉट वेरीफाइड ही आएगा।
अच्छा, तो फिर डायरेक्ट बेच सकते हैं ना? हाँ। अच्छा, तो वैसे बेच सकते हैं।
हाँ बेच सकते हो, कोई भी ब्रांड बेच सकते हो जिसमें नॉट वेरीफाइड है, कोई भी ब्रांड बेच सकते हो विदाउट एनी ऑथराइजेशन।
ओके ओके, थैंक हाँ।
इसका मतलब ये हो गया कि ये कंपनी ब्रांड तो है पर ये कंपनी ने GEM को अपने आप को एज ए ओईएम नहीं बनाया है।
ओ हाँ। ओके।
अभी जैसे देख लो, मैंने एक ब्रांड डाला है, जैसे कि हम लोग बोलते हैं फेमस ब्रांड में रेनकोट,
हाँ।
रेनकोट डालते हैं, रेनकोट ये वाला है ना। अब इसमें एक ब्रांड है पूमा बोल के, अभी इसके प्रोडक्ट अभी ढूंढना पड़ेगा पूमा के। यदि पूमा की बात करेंगे तो पूमा कंपनी में नॉट वेरीफाइड है, क्योंकि पूमा कंपनी तो ब्रांड है बट वो GEM पे एज ए ओईएम रजिस्टर्ड नहीं हुआ है, तो उसमें ऐसा क्या लिखा रहेगा, नॉट वेरीफाइड लिखा रहेगा। तो आप पूना पूमा कंपनी के भी प्रोडक्ट विदाउट एनी ऑथराइजेशन बेच सकते हो, ठीक है। जिस भी ब्रांड में आपको नॉट वेरीफाइड मिलेगा वो आप विदाउट एनी ऑथराइजेशन बेच सकते हो। ये सिंपल लॉजिक है।
Thank you sir, thank you.
ये क्यू थ्री में नॉर्म्स है, ये क्यू फोर का है, इसके नॉर्म्स अभी बताया नहीं हूँ, आगे बताऊँगा। आसमिनी।
अश्विनी मैडम, अश्विनी खैरनार।
हेलो।
हाँ मैडम।
हाँ, नॉन ब्रांड वाले भी प्रोडक्ट्स बेच सकते हैं क्या?
हाँ, फिर तो वो तो नॉन ब्रांड अनब्रांडेड है, मतलब वो तो बेच ही सकते हो आप मैडम, उसमें तो बाय डिफॉल्ट नॉट वेरीफाइड ही रहेगा। कोई भी ले लो एनए वाला, एनए मतलब नॉन ब्रांडेड, उसमें नॉन वेरीफाइड ही रहेगा, गारंटी है।
ठीक है सर।
मोहन सर।
सर मैं ये कह रहा था,
हम्म।
जैसे हम लोग जैसे कोई प्रोडक्ट है, ठीक है, राइट, आपने कहा ओईएम नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो सॉरी ओ ओईएम है, ठीक है, कोई कंपनी से वेरीफाइड है, अब हम उस कंपनी से वेरिफिकेशन चाह रहे हैं कि आप उसको वेरीफाई कर दीजिए, क्या कंपनी हमको ऑथराइजेशन देगी या कोई कोड देगी?
हम्म। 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 कोड देगी।
कोड देगी, मेल पे देगी या फिर डायरेक्ट सीधे GEM पे ही कर?
वो तो आपके ऊपर है, आप मेल से ले लो, एसएमएस से ले लो, या कागज में चिट्ठी बना के ले लो। यहाँ पे वो कोड इधर डालना है, वो कोड यदि सही है तो आप बेच पाओगे, सही नहीं है तो बेच नहीं पाओगे।
नहीं, वो ऐसा कोई नहीं, ऐसा कोई मतलब GEM पे ऐसा मतलब वो तो नहीं है कि
GEM इसके लिए जिम्मेदार नहीं है, GEM को कोड चाहिए, वो कोड सही है तो काम कर जाएगा, नहीं है तो फिर नहीं करेगा।
तो वो कोड GEM जो है वो उसका नाम है,
GEM नहीं देता कोड, कोड ओईएम से लेना है।
कंपनी अपना जनरेट करेगी ना हमारे हमारे फर्म के नाम।
कंपनी अपना जनरेट करेगी, वो अपने पोर्टल पे जनरेट करेगी GEM में, और वो वेरीफाई करेगा GEM, बस।
अच्छा, तो वेरीफाई करेगा GEM? हाँ ठीक है,
आपको कैसे भी मिल सकता है ना, वो आपके और ओईएम के बीच में।
तो ओके।
जगताप सर।
सर मेरा एक कहना था।
हाँ सॉरी जगताप सर, शायद आपको ही मैंने अनम्यूट कर दिया, म्यूट कर दिया, एक मिनट सबको म्यूट करता हूँ। हाँ जगताप सर बोलिए, अभी अनम्यूट कीजिए आप।
मेरा एक क्वेश्चन था सर कि क्वाड्रेंट टू और क्वाड्रेंट थ्री में
हम्म।
ऑथराइजेशन लेना पड़ता है ओईएम का।
नहीं, क्वाड्रेंट टू में लेना ही पड़ेगा, क्वाड्रेंट थ्री में डिपेंड अपॉन ब्रांड।
बराबर है, लेकिन वो ऑथराइजेशन लेने की प्रोसीजर क्या रहता है? क्या डीलरशिप ही लेना पड़ता है क्या?
वो तो आप कैसे भी ले, आपको होंडा हो, आपका होंडा कंपनी का एक शोरूम खोलना है, डिस्ट्रीब्यूटर लेना है, तो क्या करोगे आप? चलो बजाज कंपनी का, हीरो होंडा कंपनी का बाइक का आपके तालुका में आपको एक शोरूम खोलना है, तो क्या करोगे आप? क्या प्रोसीजर करोगे?
डीलरशिप लेना पड़ेगा।
डीलरशिप लोगे तो कैसे लोगे?
क्या उनकी क्या टर्म्स कंडीशन रहेगी वो फुलफिल करके वो?
सेम यहाँ पर भी वही रूल फॉलो करना है उनका, जो कंपनी है उनके टर्म्स एंड कंडीशन को देखो क्या है, और उसके हिसाब से उनसे डिस्ट्रीब्यूटर क्या है। ऑथराइजेशन मतलब क्या है? एक डिस्ट्रीब्यूटर या डीलर, वही चीज है।
अच्छा, लेकिन वो GEM पे अलग रहेगा और टोटल ओपन मार्केट में अलग रहेगा ना?
हो सकता है, वो तो उसके ऊपर ओईएम के ऊपर डिपेंड करता है।
दोनों
हो सकता है वो दोनों सेम भी रखे या हो सकता है वो अलग अलग रखे।
अलग अलग भी रख सकते हैं।
हाँ, वो तो उसके ऊपर डिपेंड करता है।
और और ब्रांडेड और अनब्रांडेड में फर्क क्या है?
जो भी ब्रांड GEM पे रजिस्टर्ड है उसको हम लोग ब्रांड बोलते हैं। अभी यही वाला ब्रांड मान लो ये नीलकमल है, नीलकमल हमारे लिए एक ब्रांड है, है ना।
हाँ।
यदि वो GEM पे नहीं है रजिस्टर्ड तो वो GEM के लिए अनब्रांडेड होगा।
हाँ, बराबर। हाँ। ओके,
जो ब्रांड GEM पे रजिस्टर्ड नहीं है वो GEM के लिए अनब्रांडेड है। जो रजिस्टर्ड है वो आपको ब्रांड ऐसा लिखा हुआ आएगा।
मतलब ओएम रजिस्ट्रेशन जिस कंपनी का है वो ब्रांडेड हो गया।
नहीं नहीं नहीं, वो फिर अलग हो गया। दो सभी चीजों में कंफ्यूज मत हो। अभी मैंने बोला कि पूमा कंपनी, पूमा कंपनी को आप क्या बोलते हो, ब्रांड बोलते हो या अनब्रांडेड बोलते हो?
हाँ।
GEM के लिए।
तो वो रजिस्टर नहीं है इसलिए उसको अनब्रांडेड बोलना पड़ेगा।
GEM यदि वो पूमा कंपनी GEM पे रजिस्टर्ड नहीं है तो क्या हो जाएगा, वो GEM के लिए अनब्रांडेड हो जाएगा।
अनब्रांडेड हो जाए, अनब्रांडेड।
चलो पूमा कंपनी GEM पे रजिस्टर्ड है, ब्रांड रजिस्टर्ड है, पर उसने अपने आप को ओईएम नहीं बनाया है GEM पे,
हाँ। ओके,
तो वो क्या हो जाएगा, GEM पे ब्रांड हो जाएगा, पर उसका कोई ऑथराइजेशन नंबर वगैरह नहीं रहेगा, विदाउट ऑथराइजेशन काम कर पाए।
मतलब सर मतलब ओएम का रजिस्ट्रेशन अलग है और ब्रांड का रजिस्ट्रेशन अलग है।
हाँ, रजिस्ट्रेशन अलग है, बराबर, ये हुआ परफेक्ट।
ठीक, thank you sir.
Paras sir,
Sir ये अ, जो ब्रांड वाली कंपनी से ऑथराइजेशन लेना पड़ेगा, वो इसमें मेल बेल करना होगा, कैसे होगा वो?
वो तो सर मैंने अभी वही बोला कि आपको एक दुकान खोलना है तो आप कैसे करोगे, वो आपका ऑफलाइन प्रोसीजर है। उसके लिए जो ओईएम का रूल्स है उसको फॉलो करो और उससे लो। यहाँ पे उसके साथ GEM का कोई मतलब नहीं है। GEM को ऑथराइजेशन कोड चाहिए, आपको कैसे लेना है वो आपको देखना पड़ेगा।
तो ओके, ओके, मतलब ये फॉर एग्जांपल ये बजाज का एग्जांपल लेते हैं तो बजाज के शोरूम पे जाके मैं ले आऊँ और वो उन
हाँ, अभी आपको है, आप बजाज से शोरूम से जाओ या बजाज के बजाज से ही मिलो डायरेक्ट,
કોઈ ક્વેશ્ચન એ રીતે કેટલોગ બનશે.
आपको और नंबर चाहिए। GEM को सिर्फ नंबर से मतलब है, नंबर है तो आप बेच पाओगे, नहीं है तो नहीं बेच। वो भी depend upon category, depend upon brand, उसके बारे में अभी हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। ठीक,
हेलो।
शुभम सर।
सर मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर वो प्रोडक्ट अगर Q2 में लिस्ट है जो मुझे पता ही नहीं है कि सपोज अभी बजाज का इस्त्री हो गया तो वो Q2 में मुझे पता नहीं, मैं अगर लिस्ट करने चला गया तो मेरा लिस्टिंग होगा क्या वहाँ पे?
हम्म, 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 हम्म। सर आपको तो पता चल जाएगा ना, अभी जैसे आप सर्च कर रहे हो तो आपको कैटेगरी के सामने लिखा हुआ तो आ रहा है ना, फोर है, क्यू है, क्यू टू है, तो आपको तभी लिस्टिंग करने से रोक देगा।
हाँ। ओके, तो लिस्ट करते टाइम ही आ जाएगा वो कि ओके ठीक है।
पटेल सर।
पटेल सर ठीक है, चलो, है ना। हमारे पास और भी थोड़े हैं, जैसे कि Q5 and Q6, ज्यादातर इसमें प्रोडक्ट नहीं है, जैसे कि सेल्फ हेल्प ग्रुप, जैसे कि होममेड जो प्रोडक्ट होते हैं, महिला बचत गढ़ वाले बनाती है, ये सब प्रोडक्ट जनरली Q5 में होती है। और Q6 में, Q6 में क्या है, जो हर एक स्टेट का कुछ पॉपुलर चीजें हैं, बताओ कौन से स्टेट में क्या है फेमस, कौन से स्टेट में क्या फेमस है, कौन है यहाँ पे? अमित सर, कहाँ से हो, बिलोंग करते हो आप अमित सर? आप
झारखंड से हैं सर।
झारखंड से। तो झारखंड में क्या फेमस है?
झारखंड में सर अबरख है, कोल है, अबरख है सर ज़्यादा झारखंड में।
हाँ,
लिट्टी चोखा फेमस है सर।
बिहार में।
लिट्टी चोखा फेमस है। अभी वो तो हमें देखना पड़ेगा कौन सा डिस्ट्रिक्ट में फेमस है, बताओ। इसको हम लोग बोलते हैं OPOD, one district one product. अभी हम यहाँ से पता करेंगे क्या फेमस है झारखंड में, वो सब आइटम Q6 में आएगा। हमें लेना है झारखंड। बोलो कौन सा डिस्ट्रिक्ट का देखना चाहते हो? देवघर, दुमका, गोड्डा, है
गढ़वा। गढ़वा।
गेरुआ। क्या फेमस है यहाँ पे? डिस्ट्रिक्ट बता रहे हो, पता नहीं है क्या है। कारपेट फेमस है, देखो यहाँ पे क्या फेमस है यहाँ पे?
कारपेट।
कारपेट। यूपी अयोध्या, अयोध्या बोल रहे हैं, यूपी में अयोध्या में क्या फेमस है देखते हैं। यूपी, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश कहाँ गया उत्तर? यूपी है ही नहीं क्या लिस्ट में?
नीचे में है सर, और नीचे।
यूपी, अयोध्या, अयोध्या में तो कुछ दिख नहीं रहा है, अयोध्या है ही नहीं यहाँ पे, वहाँ पे कुछ फेमस ही नहीं है। फिर बोलो दूसरा
नहीं सर, अब फैजाबाद के नाम से होगा सर, अयोध्या नहीं है, फैजाबाद।
फरीदाबाद के, फिरोजाबाद ये है क्या?
फैजाबाद सर।
मेरठ सर, मेरठ डाल दीजिए, मेरठ सर, मेरठ डाल दीजिए, मेरठ
ये तो फिरोजाबाद।
ओके मेरठ, हाँ मेरठ, हाँ, मेरठ में क्या फेमस है देखो, देखते हैं मेरठ में क्या है ये?
डाल दीजिए सर। सीजर, सीजर्स, कैंचियाँ सर।
सीजर्स फेमस है, देखो ऐसे आपको पता। तो ये जो आइटम है ये आइटम Q6 category में होता है। ये आइटम कहाँ पे मिलेगा आपको? Q6 में, ठीक है।
सर ये हमने निकाला कैसे था ये आइटम सर, ये एक बार थोड़ा बताएँगे?
ये आइटम का है, यहाँ पे जाने का है, GEM पे जाओ और यहाँ पे देखो, यहाँ पे सेकंड नंबर या थर्ड नंबर मिलेगा, OPOD बोलते हैं, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। यहाँ पे क्लिक करने का, चाहे तो इसका लिंक भेज देता हूँ मैं आपको, ये लिंक से डायरेक्ट खुल जाएगा।
ठीक है,
क्या बताया था?
तो ये है अपना Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, 6 और इनके रूल्स हैं। और बाकी की चीजें ट्रेंड्स वगैरह ये चीजें तो मैंने आपको थोड़ा बहुत बता ही दिया है। और रेड कब आता है, ऑरेंज कब आता है, ये बायर का है थोड़ा। चलिए ये सब अप्रोक्सीमेटली थोड़ा थोड़ा हम लोगों ने आपको GEM का एक ओवरव्यू दे दिया। तो ये है।